Jai Hind Dosto, आज के lecture में आप सबका स्वागत है। दोस्तों आज हम करने वाले हैं क्लास 7 की हिस्ट्री का चैप्टर नंबर 2 करेंगे, new kings and kingdoms. ठीक है, हमने फर्स्ट चैप्टर में tracing changes through a thousand years देखा कि आगे थाउजेंड ईयर्स में क्या क्या चेंजेस आए, हमने वो देखे। अब हम देखेंगे कि इन बीच में जो नए किंग्स एंड किंगडम्स वगैरह जो फॉर्म हुए उनके बारे में थोड़ा पढ़ेंगे। फर्स्ट चैप्टर में हमने एक ओवरव्यू ले लिया था कि हम जो मेडाइवल पीरियड पढ़ने वाले हैं वो थाउजेंड ईयर्स कैसे होंगे और हम कैसे चलेंगे और कैसे पढ़ने वाले हैं। ठीक है, जिसमें हमने बोला था कि न्यू किंग्स हम थोड़ा देखेंगे, उसके बाद दिल्ली सल्तनत, मुगल, ब्रिटिश कॉन्क्वेस्ट, बहुत चीज़ें देखनी है। ठीक है, तो दोस्तों मेरा नाम Saurav Raj है, आप सबका मैं स्वागत करता हूँ हमारे ये चैनल Knowledge Castle पे। तो दोस्तों चलिए आज की lecture की शुरुआत हम करते हैं। ठीक है, आज दोस्तों हम क्लास 7 NCERT हिस्ट्री का चैप्टर नंबर 2 करने वाले हैं, न्यू किंग्स एंड किंगडम्स। नए किंग्स एंड किंगडम्स जो बने वो कैसे एडमिनिस्टर हुए, ठीक है, कैसे फॉर्म हुए, क्या होता था, कौन सा राजा आया, कौन सी डायनेस्टी बनी, कौन सी मेजर डायनेस्टीज बनी, लड़ाइयाँ हुई। इस टाइम पे दोस्तों लड़ाइयाँ हुई, लड़ाइयाँ उसके लिए नहीं कि हम किसी को राजगद्दी से हटाएंगे, लड़ाइयाँ इसलिए हुई कि अगर जिसका मान लीजिए आपका एक किंगडम है, आपके पड़ोसी का दूसरा एक किंगडम है, ठीक है, पर उसके पास सोना चांदी मतलब वेल्थ ज़्यादा है, तो वहाँ पे आपने आक्रमण कर दिया, धावा बोल दिया और वहाँ से लूट के ले आए। तो यहाँ ये लूट के ले आए या वहाँ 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 पे आपने अपना साम्राज्य स्थापित कर लिया और फैला दिया अपने किंगडम का। तो इस चैप्टर में हमें वो देखने को मिलेगा। ये चैप्टर दोस्तों थोड़ा बड़ा होगा, ठीक है, आप अच्छे से देखिएगा, मैं अच्छे से आपको एक्सप्लेन करूंगा। एंड उम्मीद बस आपसे इतनी सी है एंड रिक्वेस्ट है कि आप चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। ठीक है, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। अगर आपको सही में ये वीडियोस अच्छी लगती हैं, लेक्चर्स अच्छे लगते हैं मेरे, तो यार चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को शेयर कीजिए एंड लाइक कीजिए। अभी कर दीजिए, नहीं तो आप वीडियो के भावनाओं में खो जाएंगे फटाफट। चलिए तो हम करने वाले न्यू किंग्स एंड किंगडम्स। चलिए शुरू करते हैं। आपके सामने मैप है, बढ़िया मैप है, बेहतरीन मैप है। ठीक है, इसमें दोस्तों हमने मेनली तीन चार जो हमारे जो किंगडम्स बने उनके बारे में इन्होंने बता रखा है। देखिए यहाँ पे आपका क्या है, चोलाज हैं। चोलाज साउथ में फैल रहे थे, चोलाज ने बहुत बड़ा एक्सपेंशन किया था। फिर यहाँ चेरास पांड्या थे, इनके बारे में उतना तो नहीं पढ़ना हमें इस चैप्टर में, हमें मेनली फोकस करना है चोलाज पे। फिर आपका राष्ट्रकूटाज है, ठीक है, राष्ट्रकूटाज। उसके बाद आपका चहमन्स, ये चहमन चमन मत समझिएगा, चमन, ठीक है, ये है आपके चौहान्स, पृथ्वीराज चौहान इन्हीं के थे, ठीक है।
और फिर गुर्जर प्रतिहारा, ये हो गया आपका। इधर पालाज हैं आपके। तो ये कुछ मेजर किंगडम्स थे आपके उस टाइम के। अब देखिए आपको यहाँ पे रेड कलर की लाइंस दिख रही होंगी, ये आपको लाइंस दिख रही हैं, ठीक है। ये जो लाइंस दिख रही हैं आपको, ये जो बाउंड्री इन्होंने बना रखी है, इसका मतलब देखिए क्या है, फ्लक्चुएटिंग फ्रंटियर। मतलब क्या था कि ये लोग, इनकी बाउंड्री सीमित नहीं थी, इनकी बाउंड्री सीमित नहीं थी कि हमारा राज्य अगर यहाँ तक है, अगर राष्ट्रकूटा का राज्य यहाँ तक है तो ये आगे नहीं जा सकते। ये लोग अपनी बाउंड्रीज फैलाए जाते थे, फैलाते रहते थे। कैसे, मैंने बताया ना, आक्रमण करके हराया उनको, उनका राज आ, क्या बोलते हैं, जगह कब्जा लिया, उनकी ज़मीन कब्जा ली, उनके किंगडम पे थोड़ा बहुत पार्ट उनका हो गया। तो ऐसे होता था। ये लोग मार धाड़ इधर से चालू हो गई थी। मडाइवल इंडिया में आपको लगभग मार धाड़ के बारे में ही ज़्यादातर पता चलेगा। एंशिएंट हिस्ट्री में आपने देखा था कि इंडिया कैसे ग्रो हुआ, कौन कौन से एम्पायर्स बने, किंगडम्स फॉर्म हुए, कैसे भारत का उदय हुआ। तो देखिए हमने कहाँ से लेके कहाँ तक का सफ़र तय कर लिया है और हम आज मेडाइवल इंडिया पढ़ रहे हैं। मेडाइवल इंडिया में हमने यहाँ तक देखा। देखिए मज़ा आने वाला है दोस्तों, आपको मैं सही सीरियसली कह रहा हूँ, बहुत मज़ा आने वाला है। आप लेक्चर सुनिए, ठीक है। तो आपने यहाँ पे ये जो रेड बाउंड्रीज है, इसमें फ्लक्चुएट बाउंड्रीज हो रही थी किसी भी किंगडम की। ये लोग अपनी बाउंड्रीज बढ़ाए जा रहे थे, लगातार एक्सपेंशन कर रहे थे लड़ाई वड़ाई करके। अगर कोई हार जाता तो सामने वाला उसके जगह पे कब्जा कर लेता। तो चलिए आगे वाली स्लाइड हम देखते हैं, इस मैप की आपको आगे जरूरत पड़ेगी। चलिए सबसे पहला टॉपिक है हमारा the emergence of new dynasties. The emergence of new dynasties. एक मिनट रुकिए, मैं पेंसिल एक बार पेन ले लूं फिर, ठीक है। The emergence of new dynasties. By the seventh century there was a big landlord और warrior chiefs in different regions of the continent, subcontinent. देखिए क्या था, सेवेंथ सेंचुरी के आसपास ना लगभग बड़े लैंडलॉर्ड्स और बड़े लैंडलॉर्ड्स और वॉरियर जो चीफ्स होते थे ना, उन्होंने पूरे सब कॉन्टिनेंट में अपना फैलाव, अपने रीजन का, अपनी डायनेस्टी का फैलाव करना शुरू कर दिया था। चोला के बारे में बताया, ठीक है। फिर आपका राष्ट्रकूटास ने, राष्ट्रकूटास ने चालुक्यास की बैंड बजा दी। क्यों? राष्ट्रकूटास आ, आते थे आपके चालुक्यास के अंडर। मैंने आपको याद है ना पिछले चैप्टर पहले भी आपको शायद सिक्स में मैंने समंतास के बारे में पढ़ाया था। समंतास नहीं पढ़ाया तो मैंने, मैंने आपको ये बताया था कि एक एम्पायर के अंदर कई किंगडम्स होते हैं, ठीक, किंगडम्स कह रहा हूँ, कई इलाके होते हैं किंगडम के, एम्पायर के, जो एम्पायर एम्परर डायरेक्ट नहीं संभाल सकता है, तो वहाँ पे उनका एक मिलिट्री ऑफिसर कह लीजिए या लैंडलॉर्ड कोई बिठा देता है, ठीक है, जो उस एरिया को संभालता है। कभी कभी यही वॉरियर्स या लैंडलॉर्ड जो होते हैं ना बहुत ताकतवर हो जाते हैं एंड जो मेन एम्परर या जो मेन किंगडम होता है उन्हीं को हरा के कब्जा कर लेते हैं। वही राष्ट्रकूटास के साथ हुआ था। राष्ट्रकूटास ने चालुक्यास की बैंड बजा दी और उस एरिया में अपना कब्जा कर लिया, उस एरिया में रूल करने लग गए। Existing kings often acknowledge them as their subordinates और सामंतास। मैंने बताया नहीं, एग्जिस्टिंग किंग जो होते थे या तो उनके सबऑर्डिनेट्स होते थे, ठीक है, या सामंतास जो होते थे ये वही होते थे जो चीफ वॉरियर चीफ्स, लैंडलॉर्ड्स वगैरह होने लगे, ये क्या थे, सामंतास ही थे, सामंतास। They were expected to bring gifts for the kings और overlords and provide them with military support. Samantas क्या करते थे, देखिए सबसे पहले आपको मैंने बताया, ये फर्स्ट लाइन आपकी थी सेवन सेंचुरी में landlords and warrior chiefs ने डिफरेंट रीजन्स में अपने डायनेस्टीज बिछाई। ये एक लाइन था, ये एक था ओवरव्यू था ये एक लाइन में। अब देखिए क्या था, ये सामंतास क्या थे, या तो किंग के सबऑर्डिनेट्स होते थे, किंग के सबऑर्डिनेट्स होते थे, उनका राज्य संभालने में मदद करते थे। ये लोग क्या करते थे, सामंतास जो होते थे ये अपने किंग के लिए या तो गिफ्ट्स लाते थे, गिफ्ट्स प्रोवाइड करते थे, टैक्सेस वैक्सेस का कलेक्शन करते थे, या फिर क्या करते थे ये लोग अपनी मिलिट्री सपोर्ट देते थे। मिलिट्री सपोर्ट, मान लीजिए मैं एक राजा हूँ, आप सब दूसरे, आ, मैं एक आ, राजा हूँ, मेरा एक एम्पायर है, एम्पायर में मेरे बहुत सारे सामंताज है, तो आप क्या करेंगे, आप अगर डिफरेंट एरिया में संभाल रहे हैं, कोई एक बंदा है, ठीक है, वो डिफरेंट एरिया में है, ठीक है, मैं उधर तक मेरा कंट्रोल नहीं है, पर ये पूरा एम्पायर मेरा ही है, ठीक है, तो वो बंदा डायरेक्ट मेरे कंट्रोल में है। उधर का जो बंदा है, ठीक है, मेरा सेकंड पार्टी है, वो डायरेक्ट मेरे कंट्रोल में। रुकिए मैं आपको एक, देखिए ये एक पॉइंट है, ये मैं हूँ, ठीक है, ये पूरा मेरा एम्पायर है, ये पूरा मेरा सर्कल गलत बन गया, ये पूरा मेरा एम्पायर है, मैं यहाँ हूँ। अब ये भी एक यहाँ पे मैंने समानताज बिठा रखा है, ये रहा पॉइंट, फिर यहाँ पे भी एक समानताज बिठा रखा है, यहाँ पे भी एक समानताज बिठा रखा है, ठीक है, यहाँ पे भी एक समान। तो ये लोग क्या करेंगे, या तो मुझे गिफ्ट देंगे, या तो जब किसी वॉर में मेरे को ज़रूरत पड़ेगी तब ये क्या करेंगे, अपनी मिलिट्रीज भेजेंगे, मिलिट्रीज भेजेंगे, सेंड करेंगे किसको, मेरे को। मिलिट्रीज की आ, मदद से ये हेल्प करते थे, अपनी सपोर्ट देते थे। बट सिचुएशन क्या हुआ, धीरे धीरे चेंज हो गया। ये सामंतास क्या होने लग गए, ये जो रूलर्स के जो अंडर आते थे, इन्होंने अपनी पावर इंक्रीज कर ली, पावर इंक्रीज कर ली, ठीक है, इन्होंने वेल्थ भी अपनी बढ़ाई एंड पावर भी बहुत ज़्यादा इंक्रीज कर ली। तो इन्होंने अपने आप को डिक्लेयर क्या कर दिया, महासमंता या महामंडलेश्वरा। मतलब इन्होंने अपने आप को एक तरह से मानिए तो एक पूरी डायनेस्टी घोषित कर दी, या एक अलग किंगडम इन्होंने घोषित कर दिया कि अब से हम उस एम्पायर के, उस किंगडम के अंडर नहीं है, हम समानता बन के नहीं रहेंगे, अब हम खुद के, खुद से अपना एक किंगडम स्थापित करेंगे, खुद की एक डायनेस्टी स्थापित करेंगे। तो इनमें वो हो गया, इस चैप्टर में हम वही पढ़ने वाले हैं। Sometimes they asserted their independence from the overlords. Independent मतलब अलग हो जाते थे ओवरलॉर्ड से अपने, ठीक है। Some such kingdoms were those of Rashtrakutas, Gurjara Pratihara. इनमें से कोई जो किंग्स हैं, कुछ किंगडम्स हैं जैसे राष्ट्रकूटास, चालुक्यस को हरा के इन्होंने अपनी स्थापना की थी, एंड गुर्जर प्रतिहार। राष्ट्रकूटा भी क्या था, एक सामंत था, किसका सामंत था, किसका, चालुक्यास का। फिर है आपका गुर्जर प्रतिहार, ये कुछ किंगडम्स हैं, ठीक है, जो ऐसे ही बने थे। चलिए आगे चलते हैं।
एडमिनिस्ट्रेशन इन the kingdoms. अब इस किंगडम्स में देखिए एडमिनिस्ट्रेशन कैसे चलता था। Many of these new kings adopted high sounding title such as Maharajadhiraj and Tribhuvana Chakravartin. जो ये लोग जो किंग्स थे ना, ठीक है, पहले तो किसी के अंडर में थे ये समानता के रूप में, फिर ठीक है इन्होंने धीरे धीरे जैसे जैसे पावरफुल बनते गए, पावरफुल बनते गए, तो इन्होंने अपने आप को टाइटल दे दिया। अभी बने नहीं कि पहले ही टाइटल दे दिया, क्या हम महाराजा धीराज हैं या त्रिभुवन चक्रवर्तिन, ठीक है, महाराजा धीराज यानी किंग ऑफ द किंग्स, राजाओं का राजा, ठीक है। और फिर आपका त्रिभुवन चक्रवर्तिन हो गया तीनों लोक का शासक, एक लोक में होती नहीं है शासक, इन तीनों लोक के बनने चले, मतलब तीनों लोक के शासक, त्रिभुवना का यही मतलब है। The king shared powers with their samantas, peasants, traders and Brahmin. और इन लोगों ने भी अपने समानतास बनाए, पीजेंट्स के साथ, ट्रेडर्स एंड ब्राह्मण्स के साथ ये लोग क्या करने लग गए, पावर शेयर करने लग गए, क्योंकि इनके बस की नहीं थी एक ही जगह बैठ के क्या जितना भले जितना भी कह लीजिए कि हम महाराजा धीराज है, त्रिभुवना चक्रवर्तिन हमें कहो, ठीक है, तीनों लोगों के महाराज हैं, महाराजा धीराज किंग ऑफ the Kings है, पर नहीं, क्या होता था, इन्हें भी मदद की जरूरत पड़, जरूरत पड़ती थी मदद की। क्यों? टैक्सेस कलेक्ट करने हैं, किंगडम को अच्छे से एडमिनिस्ट्रेट करना है, ठीक है, किंगडम है अच्छे से चलना चाहिए ना, अच्छे से नहीं चला तो पता चला राजा को उठा के पटक दिया किसी ने, फिर से चलो ये निकल, ठीक है। तो इसके लिए क्या कहते थे, किंगडम अगर अच्छे से चले, वो एम्पायर अच्छे से चले, तो क्या एम्पायर तो नहीं किंगडम ही कहूंगा मैं, तो ये लोग क्या करते थे, पीजेंट्स, ट्रेडर्स एंड ब्राह्मण्स को अपने साथ जोड़ लेते थे या उनको थोड़ी बहुत पावर दे देते थे किंगडम चलाने के लिए, टैक्सेस कलेक्ट करने हो गए, ठीक है, तो ये सब इनको काम दे देते, ब्राह्मण्स को काम दे देते थे, क्या आपको कुछ लिखने विखने का, प्रीस्ट का काम दे देते थे, क्योंकि वो सबसे ज्यादा पढ़े लिखे थे। Resources were obtained from the producers who were persuaded to surrender part of what they produce. जो रिसोर्सेज वगैरह आते थे ना, रिसोर्सेज यानी आप समझ लीजिए टैक्सेस वगैरह की मैं बात कर रहा हूँ, किसकी बात कर रहा हूँ यहाँ पे, मैं टैक्सेस वगैरह की बात कर रहा हूँ कि जो रिसोर्सेज वगैरह जो ये लोग लेते थे, रिसोर्सेज क्या करते थे ये लोग ले लेते थे, रिसोर्सेज लेते थे अपने पावर शेयर की इन्होंने, रिसोर्सेज यानी आप समझ लीजिए टैक्सेस वगैरह, मतलब अगर ट्रेडर है या कुछ वो प्रोड्यूस कर रहा है, कुछ भी प्रोड्यूस कर रहा है, कैटल फार्मर हो गया, कैटल्स दे रहे हैं, तो वो कुछ भी अपना रिसोर्स दे देता था, किसको, राजा को दे देता था, एज ए टैक्स या रेंट समझ सकते हैं, जो भी रिसोर्स वो प्रोड्यूस कर रहा है, ठीक है। These resources were used to finance the king's establishment and construct temple. देखिए इन रिसोर्सेज या इन टैक्सेस या इन रेंट्स का जो भी वो रिसोर्स रेंट के रूप में टैक्सेस के फॉर्म में देते थे, ठीक है, प्रोड्यूसर्स, तो वो क्या करता था राजा, इसको किस लिए यूज करता था, अपने एस्टेब्लिशमेंट, एस्टेब्लिशमेंट की उसकी उसकी किंग्स की किंग की जो क्या है एस्टेब्लिशमेंट बनी रहे, वो ऐसा नहीं है कि कमज़ोर पड़ जाए कि कोई भी आके उसे फेंक के चला जाए। और किस लिए यूज़ करते थे, कंस्ट्रक्ट करने के लिए टेम्पल्स को, टेम्पल्स वगैरह बनाने के लिए भी ये लोग उस रिसोर्सेज का यूज़ करते थे, ठीक है। अब आगे देखते हैं क्या है।
The functionaries for collecting revenue were generally recruited from influential families and positions were often hereditary. देखिए क्या होता था ना, जो कलेक्ट रेवेन्यू वगैरह कलेक्ट करने का जो काम होता था ना, ठीक है, रेवेन्यू वगैरह कलेक्ट करने का जो काम होता था ये ज़्यादातर क्या होता था, इन्फ्लुएंशियल फैमिलीज से, या तो राजा के फैमिली में होगा या तो किसी बड़े मतलब पीजेंट ट्रेडर्स या समानतास वगैरह मान लीजिए इनकी फैमिली से आता हो, या किसी भी बड़े इन्फ्लुएंशियल लैंडलॉर्ड की फैमिली से कोई भी बंदे को ले लिया एंड उससे कह देते थे कि आपका काम है टैक्सेस वगैरह कलेक्ट करना, ठीक है। एंड ये पोजीशंस क्या होती थी, हेरिडिटरी। हेरिडिटरी का मतलब मैंने आपको पहले भी बता रखा है कि मान लीजिए एक बंदा है, उसने टैक्स कलेक्ट कलेक्ट किया चालीस साल तक, ठीक है, चालीस साल, कभी कभी तो मरेगा, ठीक है, जो आया है वो तो जाएगा ही। तो उसके बाद, उसके मरने के बाद उसका जो बेटा होगा उसको ये पावर दे दी जाएगी कि आप टैक्सेस कलेक्ट कीजिए, फिर वो मरेगा, फिर उसके बेटे को, मतलब हेरिडेटरी पोजीशन एक के बाद एक के बाद एक के बाद, मतलब फैमिली सिस्टम चलता रहता था, ठीक है। टाइटल समझ रहे हैं कि उसकी टाइटल किसी और को दे दी, ठीक है। टैक्सेस वगैरह कलेक्ट करने का काम होता था इन इन्फ्लुएंशियल फैमिलीज का। क्यों होता था? क्योंकि हो सकता है एंड डेफिनेटली होता है वो, क्योंकि उस एरिया में इनका दबदबा ज़्यादा हो टैक्सेस वगैरह कलेक्ट करने का। अब कोई नकली बंदा या कमज़ोर सा बंदा तो टैक्सेस मांगने जाएगा नहीं प्रोड्यूसर से, दो झापड़ और पड़ेंगे, इसलिए यहाँ पे वर्ड किसका यूज़ किया गया, इन्फ्लुएंशियल यूज़ किया गया, तो इसको ध्यान से समझिएगा। चलिए आगे चलते हैं। अब देखिए यहाँ पे कुछ टैक्सेस वगैरह बता रखे हैं, चार सौ तरीके के टैक्सेस बता रखे हैं। अब आप सोचेंगे चार सौ कहाँ लिखे हैं, नहीं चार सौ यहाँ पे नहीं है, चार सौ आपको याद भी नहीं होंगे, चार सौ टर्म्स बता रखे कि इतने हमें पता है, पर यहाँ पे कुछ मेंशन किए गए। देखिए कैसे फोर हंड्रेड टैक्सेस यहाँ पे हैं। The inscriptions of Cholas, देखिए चोलास, यहाँ पे भी हम चोलास के बारे में पढ़ रहे हैं, पर आगे भी हम पढ़ने वाले हैं चोलास के बारे में, तो टेंशन नहीं लेनी यार। The inscription of the Cholas was who ruled in Tamil Nadu refer to more than four hundred terms for different kinds of taxes. देखिए क्या है, जो इंस्क्रिप्शन है चोलास के, जिन्होंने तमिलनाडु पे रूल किया था, इनके जो इंस्क्रिप्शंस मिले हैं हमें वहाँ पे, वो क्या बताते हैं, चार सौ तरीके के डिफरेंट काइंड्स ऑफ टैक्सेस लगते थे, चार सौ तरीके के टैक्सेस वगैरह लगते थे, समझ रहे हैं, चार सौ तरीके के टैक्सेस हमें पता है। और ये कैसे पता है, इंस्क्रिप्शंस। इंस्क्रिप्शंस क्या होता है अब मैं आपसे पूछ रहा हूँ और आप आंसर दीजिएगा कमेंट सेक्शन में, कमेंट सेक्शन में आंसर दीजिए, जल्दी फटाफट दीजिए यार, आप लोग आंसर नहीं देते हैं, ठीक है। इंस्क्रिप्शंस मैंने आपको बहुत बार पढ़ाया है सिक्स्थ में, ठीक है, फटाफट दीजिए यार आंसर, ऐसे काम नहीं चलेगा, आपको छोटी मोटी चीजें याद रहनी चाहिए। इंस्क्रिप्शंस, प्रशस्ति भी आगे आएगा, प्रशस्ति भी मैंने बता रखा है, ठीक है, दोनों का बताइएगा। The most frequent mention taxes, देखिए जो मोस्ट जो फ्रीक्वेंट जो टैक्सेस वगैरह जो या जो मोस्ट पॉपुलर जो टैक्सेस थे उनमें क्या था, देखिए उनके नाम क्या थे, वेटी, वेटी एक का नाम था, इसका क्या था, taken not in cash but in the form of forced labour. क्या होता था, वेटी का जो टैक्स होता था ये क्या होता था, कैश के रूप में नहीं लिया जाता था, कैश सिक्के विक्के जो भी देता हो, ठीक है, उसके फॉर्म में नहीं लिया जाता था। ये किसके फॉर्म में लिया जाता था, लेबर के फॉर्म पे। मान लीजिए उस राज्य में किसी तरह की राज्य के लिए किंगडम में कंस्ट्रक्शन चल रही, तो कंस्ट्रक्शन में काम करने के लिए उन्होंने लेबर्स वगैरह बुला लिए, लेबर्स को हायर किया, तो ये क्या कहते थे, टैक्स की कैटेगरी में आ जाता था, जिससे हम कहते थे वेटी, फोर्स लेबर, उनसे पैसे काम करवा ली, पैसे वैसे नहीं देने, क्योंकि वो कुछ टैक्स नहीं दे नहीं रहे, तो अपना मजदूरी दो, ठीक है। एंड कडमाई, कडमाई देखिए क्या होता है, और लैंड रेवेन्यू, कडमाई है फिर लैंड रेवेन्यू है, मतलब कडमाई का मतलब क्या होता है, लैंड रेवेन्यू, आपने लैंड वैंड जो होता है ना उस पर रेवेन्यू वगैरह देना। There were also taxes on thatching the house, thatching house मतलब घर पे अगर आप छत वत बना रहे हैं, ठीक है, वहां पे, तो उसके लिए भी टैक्सेस देना पड़ता था। The use of ladder to climb palm trees, अगर आप सीढ़ी का यूज कर रहे हैं पाम ट्री पे चढ़ने के लिए, ठीक है, तो उसके लिए भी आपको टैक्स देना पड़ता था। A cess on succession to family property etcetera, देखिए इस पे एक सेस भी देना पड़ता था। कैसे, देखिए अगर आप हैं, मान लीजिए एक आदमी है, उसकी, आ, उसका एक घर है, उसकी एक फैमिली प्रॉपर्टी है, उसके बाद वो अपनी प्रॉपर्टी अपने बेटे के नाम कर देता है। जब वो बेटे के नाम कर रहा होगा तो उस टाइम उस बेटे को भी किंग को टैक्स सेस के फॉर्म में टैक्स देना पड़ता था, ठीक है, आप समझ गए। ये कुछ टैक्सेस थे यहाँ पे, तो इनके नाम याद रख लीजिएगा, हो सकता है आपसे वन मार्क एमसीक्यू में पूछ ले, ठीक है, कॉम्पिटेटिव में भी पूछ सकता है। कैसे, देखिए वेटी क्या है बताओ, वेटी किस फॉर्म का टैक्स है, वेटी से मतलब वेटी से हम क्या समझते हैं, ठीक है, कडमाई किस प्रकार का टैक्स है, ठीक है, तो ये सब टर्म्स याद रखिएगा। चलिए आगे चलते हैं। अब प्रशस्तिज एंड लैंड ग्रांट्स, हम ये भी देखेंगे। प्रशस्तिज एंड लैंड ग्रांट्स क्या होता था ना कि इन लोगों ने ना अपनी प्रशस्तिज वगैरह भी बना रखी थी, ठीक है, प्रशस्तिज वगैरह भी बना रखी थी। ऐसा प्रशस्तिज याद कीजिए, आपको मैंने समुद्रगुप्त, गुप्ता रूलर याद है ना, समुद्रगुप्त के बारे में पढ़ाया था जब प्रशस्तिज बताई थी, तो अब समझ गए होंगे प्रशस्तिज क्या होती है। नहीं समझे तो यार फिर भी आंसर दीजिए आप नीचे, फिर अगर आप आंसर नहीं दे रहे तो आपने पिछले लेक्चर्स नहीं देखे हैं यार, देखिए जरूर देखिए, ठीक है। Prashastis tell us how rulers wanted to depict themselves as violent and victorious warriors. देखिए क्या होता था ना, प्रशस्तिज क्या होती थी, सिंपल मैं आप, आप ही को मैं बता देता हूँ। किसी के बारे में प्रशंसा करना, प्रशंसा करना एक ये भी तरीके का इंस्क्रिप्शन होता था। इंस्क्रिप्शन यानी जब हम किसी हार्ड रॉकी सरफेस पे, हार्ड रॉकी सरफेस हो गए या कॉपर प्लेट्स वगैरह हो गए, उन पे हम छिदवा मतलब लिखवा देते थे, ठीक है, तो उसे हम प्रशस्तिज कहते, इंस्क्रिप्शन कहते थे या प्रशस्ति। प्रशस्तिज क्या होते थे, किसी की आ, क्या बोलते थे, इन प्रेज ऑफ, प्रशंसा करना, किसी राजा के बारे में प्रशंसा कर दी, राजा ने बोला मैं ऐसा था, मैं वैसा था, मैं फलाना ढिमकाना था, ठीक है, तो उसने जो भी ब्राह्मण था या जो राइटर था, जो लिखता था उसमें उस वो लिख देता था। तो वही है यहाँ पे बात की गई है। इस टाइम पे भी प्रशस्ति हमें मिली, जो क्या करते थे, क्या कहते थे, वो बताते थे राजा के बारे में कि वो वायलेंट कितने हैं, विक्टोरियस वॉरियर्स हैं वो। तो वही यहाँ पे एक अचीवमेंट बता रखी है आपकी नागभट्टा के बारे में, ठीक है, नागभट्टा के बारे में बता रखी है। नागभट्टा मैं आपको बताता हूँ, देखिए कौन थे। Many rulers describe their achievements in Prashasti. You read about Prashasti on the Gupta ruler Samudragupta last year, आपने पढ़ा था, ठीक है। वन प्रशस्ति, वन प्रशस्ति Written in Sanskrit and found in Gwalior. एक प्रशस्ति जो आपकी संस्कृत में लिखी गई है ग्वालियर मध्य प्रदेश में पाई गई है। Describes the exploits of Nagabhata and Pratihara king. Gurjara Pratihara पढ़ा था ना, तो ये वहां के किंग थे, ठीक है। Exploits the Nagabhata Pratihara king as follow. देखिए इन्होंने क्या बता रखा है प्रशस्ति में, क्या लिख रखा है इन्होंने। A king of Andhra, the kings of Andhra, इनको हराया। Saindhav, Sindh, Vidarbha part of Maharashtra and Kalinga part of Orissa fell before even him even as he was a prince. मतलब क्या हुआ, जो किंग ऑफ आंध्र थे ये, uh, और यह सिंध था, फिर विदर्भ था आपका, कलिंगा का जो पार्ट था उड़ीसा का, ये क्या कर करा इन्होंने कि नागभट्टा के सामने इन्होंने पहले ही अपने आप को सरेंडर कर दिया, राजा मान लिया, कह दिया अरे राजा जी हमें माफ करिए, पहले ही झुक गए। कैसे झुक गए पता नहीं, इन्फ्लुएंस होगा इनका, ठीक है, आगे हम देखते हैं, ठीक है, क्यों। और सबसे बड़ी चीज़, उन्होंने जब झुके तब वो नागभट्टा राजा नहीं थे, उस टाइम पे वो प्रिंस थे, प्रिंस थे, ठीक है, सिर्फ प्रिंस थे। तो उसके सामने पहले ही झुक गए, सरेंडर कर दिया, अरे आप ही हमारे देवता हैं यार, ठीक है। He won a victory over Chakrayudha the ruler of Kannauj. इन्होंने चक्र चक्रयुद्ध को भी हराया जो रूलर था कन्नौज का। He defeated king of Vanga, Vanga का जो किंग किंग ऑफ वांगा, वांगा का जो किंग था उसको भी हराया, part of Bengal. Anarta part of Gujarat था, वहां पे भी हराया। मालवा पार्ट ऑफ मध्य प्रदेश, वहां पे भी हराया। किराट फॉरेस्ट पीपल्स उधर भी हराया। तुरुक्षा टर्क्स, टर्क्स को भी हराया इन्होंने। मात्स्या बोथ किंगडम से नॉर्थ इंडिया, मात्स्या को भी हराया। ये जो दोनों किंगडम्स जो किंगडम्स थे ये नॉर्थ इंडिया में थे, वात्स्या एंड मात्स्या, ठीक है। तो आपने ये देखा नागभट्टा के बारे में बता रखा है। अब देखिए कम से कम ना हम बताएं, हमें कुछ नहीं पता है, मैं सही बताता हूँ, कुछ नहीं पता। अब वो राजा ने खुद लिखवाया था, अपनी प्रशस्ति खुद बनवाई थी, ठीक है, प्रशस्ति खुद बनवाई तो कुछ भी लिखवा सकता है, इतना हमें पता है। बस हमें थोड़ा बहुत ओवरव्यू मिल जाता है कि उस राजा की सोच कैसी थी, हमें सोच का पता चल जाता है इन प्रशस्तियों से जो हमें आज मिली हैं, ठीक है, जो हमें ये प्रशस्तिज मिली हैं, तो इनसे हमें उस राजा की सोच के बारे में पता चल जाता है कि आखिर वो सोचता कैसे था, अपने आप को कैसे मानता था। थोड़ा बहुत हम अंदाज़ा लगा सकते हैं, मान लीजिए फिफ्टी परसेंट भी नहीं हम अंदाज़ा लगा पाते कि उसने राजा ने सही में उन्हें हराया था, जो फालतू बकवास है वो लिखवा रहा है इधर, मतलब बकवा बकवास कह रहा हूँ, मतलब अपनी तारीफें करवा रहा है प्रशस्तिज में, वो सच भी है या नहीं है, ठीक है। तो चलिए हम आगे चलते हैं। प्रशस्तिज आपने देखा, अब लैंड ग्रांट्स के बारे में देखेंगे। The king often rewarded Brahmins by uh, grants of land. These were recorded on copper plates which were given to those who received the land. देखिए क्या होता था ना, जब प्रशस्ति कौन लिखता था, पढ़े लिखे बंदे ही लिखेंगे यार, यार जिन्हें लिखना ही नहीं आता वो क्या लिखेंगे। पढ़े लिखे बंदे उस टाइम पे कौन थे, ब्राह्मण। इसका इससे हमें ये भी पता चलता है कि उस टाइम पे ब्राह्मण्स का इन्फ्लुएंस था, ब्राह्मण्स उस टाइम पे भी सुपीरियर थे।
तो ब्राह्मण्स लिखते थे। तो किंग क्या करता था, इन लोगों को प्रशस्ति लिखने के बदले लैंड ग्रांट दे देता था। लैंड ग्रांट यानी आपको मतलब मैंने लैंड गिफ्ट कर दिया, ठीक है। और लैंड गिफ्ट करता था कैसे, तो इसके जो रिकॉर्ड्स वगैरह हमें मिलते थे लैंड्स में, मतलब इन कॉपर प्लेट्स को आप जो यहाँ पे कॉपर प्लेट्स देख रहे हैं, ये जो कॉपर प्लेट्स देख रहे हैं, इनके क्या है, इस पे लैंड ग्रांट्स लिख दी जाती थी। उस बंदे का नाम लिख दिया कि ये ज़मीन दे दी हमने, जाओ जाओ एंजॉय करो, मजे मारो, ठीक है। Which were given to those who receive the land. जो लैंड जिसको ये मिलने वाला होता था उसका हम लिख देते थे रिकॉर्ड वगैरह कॉपर प्लेट पे लिख, लिख देते थे। इस तरीके के कॉपर प्लेट्स होते थे, आपके सामने हैं, देखिए। चलें, हो गया ना। अब वॉरफेयर फॉर वेल्थ देखेंगे हम। Warfare for wealth, warfare for wealth से आप क्या समझते हैं? पैसे के लिए लड़ाई, धन के लिए लड़ाई, गो सोने के लिए लड़ाई, राज्य के लिए लड़ाई। तो ये सब हम देखने वाले हैं। लड़ाइयाँ हुई थी, मैंने आपको जैसे बताया था ना, आप यहाँ देखिए, ये जो देख रहे हैं यहाँ पे बाउंड्रीज बढ़ती जा रही थी। क्या लिखा है यहाँ पे, फ्लक्चुएटिंग बाउंड्री। और सिर्फ इतनी मत देखिए, अभी अफगान और टर्क से भी बंदे आएंगे जो यहाँ पे कह, जिन्होंने यहाँ पे हमला किया था, किसके लिए, वेल्थ के लिए। For centuries Gurjara and Pratihara, Rashtrakuta and Pala dynasties fought for control over Kannauj. देखिए क्या होता था ना, सालों सालों से ही क्या होता था, ये देखिए राष्ट्रकूटा जो यहाँ पे है ना, ये चौहान छोड़ दीजिए, ठीक है, चौहान छोड़ दीजिए, चौहान तो बाद में आए हैं, ठीक है, ये बाद में आए, इससे पहले राष्ट्रकूटा का राज्य यहाँ तक था। तो ये जो कन्नौज है ना, इस ऐसे एरिया में था, ये पूरा एरिया राष्ट्रकूटा का आपका हो गया, ये ऐसे, ठीक है, ये पूरा एरिया राष्ट्रकूटा का हो गया, ठीक है। फिर इधर गुज्जर प्रतिहार, गुज्जर प्रतिहार, चौहान तो सिर्फ इस एरिया में थे, ठीक है, चौहान इस एरिया में थे, गुर्जर प्रतिहार का भी एक एरिया ये आ गया, आप देख रहे हैं यहाँ पे भी एक कन्नौज इनके एरिया में अंडर आया। फिर यहाँ इधर से आपके पालाज, पालाज भी क्लेम करते थे कन्नौज, ठीक है, इनके एरिया में भी पालाज के आ गया। तो इधर क्या हुआ, इधर क्या हुआ, ये लोग लड़ाई करते रहते थे कन्नौज के लिए। कन्नौज के लिए क्यों लड़ाई होती थी, देखिए मैं आपको बताता हूँ। कन्नौज के लिए लोग इसलिए लड़ाई करते थे, पाला, गुर्जार और राष्ट्रकूटा, क्यों? क्योंकि वहाँ पे फर्टाइल सॉइल था, ठीक है, सॉइल फर्टाइल था, अच्छा एरिया था, ठीक है, उपजाऊ ज़मीन थी, तो ये लोग वहाँ पे लड़ाई करते रहते थे। और सबसे मेनली बात, ये तीनों कहीं डायनेस्टी, मतलब तीनों जो किंगडम्स थे इनके अंडर में आता था, तो ये लोग करते रहते थे, लड़ाई करते रहते थे, ये मेरा है, वो मेरा है, वो मेरा है, वो करते रहता था। Long drawn conflict is known as tripartite struggle. जो ये स्ट्रगल था इसको हमने क्या नाम दिया, ट्रिपार्टाइट स्ट्रगल। ट्रिपार्टाइट स्ट्रगल, ये वर्ड याद रखिएगा, ट्रिपार्टाइट स्ट्रगल आपसे पूछा जा सकता है जो बच्चे हैं वन मार्क में, ठीक है। The long drawn conflict is known as tripartite struggle as three parties were involve. क्यों कहते थे हम ट्रिपार्टाइट स्ट्रगल? क्योंकि तीन पार्टीज यहाँ पे इन्वॉल्व थी। एक राष्ट्रकूटा आपके इन्वॉल्व थे, एक राष्ट्रकूटा आपके इन्वॉल्व थे, फिर आपके एक गुर्जर प्रतिहार इन्वॉल्व थे, ठीक है, उसके बाद आपके पालाज इन्वॉल्व थे, ठीक है, पालाज इन्वॉल्व थे। तो ये तीनों पार्टीज इन्वॉल्व थी, तो लड़ाई तो होगी ही। देखा आपने वॉरफेयर फॉर वेल्थ। तो ये एक स्टोरी थी, इसमें छोटी सी स्टोरी थी। अब हम चलिए आगे चलते हैं, दूसरी स्टोरी देखते हैं। फिर एक अटैक होता है, अटैक्स ऑफ सुल्तान महमूद गजनी। आपने महमूद गजनी का नाम तो सुना ही होगा, सुना ही है ना, सोमनाथ टेम्पल गुजरात को लूट लिया था। सोमनाथ टेम्पल को बहुत अमीर टेम्पलों में से था, बहुत रिच टेम्पल्स में था, मतलब बहुत पैसे थे सोमनाथ टेम्पल में, वहाँ कितनी बार लूटा। He ruled from the Mahmud Ghazni के बारे में क्या है, he ruled from 997 to 1030, लगभग 33 साल का इसने रूल किया। He control parts of Central Asia, Iran and north western part of subcontinent. इसका रूल देखिए कहाँ तक था, ये सेंट्रल एशिया में रूल करता था, सेंट्रल एशिया में रूल करता था, ईरान के साइड रूल में था महमूद गजनी का, एंड नॉर्थन जो सब कॉन्टिनेंट था पार्ट, इधर भी थोड़ा बहुत इन्फ्लुएंस था, इसका रूल था। ही रेटेड सब कॉन्टिनेंट, इन्होंने भारत पे लगभग 17 बार आक्रमण किया, 17 बार भारत को लूटा, 17 बार महमूद गजनी ने 17 बार भारत को लूटा। जाहिर सी बात है लूटा होगा तो लड़ाई करी होगी, तो चैप्टर से क्या बोलते हैं, टॉपिक का नाम ही है वॉरफेयर फॉर वेल्थ, तो वेल्थ के लिए लड़ाई हुई। सबसे ज़्यादा बार इन्होंने राजाओं को तो लूटा, किंगडम्स को तो लूटा, पर उस किंगडम्स में ना मंदिरों को भी इन्होंने बहुत लूटा, मंदिरों को बहुत नष्ट पहुंचाया, तोड़ा फोड़ा, वहां से सोने जवाहरात सब लूट के ले गए, ठीक है। ये तो इन्होंने क्या किया, एक एग्जाम्पल आपका है सोमनाथ टेम्पल। सोमनाथ टेम्पल को जो गुजरात में है वहां पे भी लूटा, one of the richest temple था ये, ठीक है। 17 बार इन्होंने हमारे भारत पे आक्रमण किया था एंड यहाँ से सामान लूट के ले गए। और क्या करते थे उस सामान का जो यहाँ से लूट के ले जाते थे, मार्केट में जाके बेचते थे सोने जवाहरात? नहीं, देखिए राजा थे यार, राजा बेचेगा थोड़ी। Much of the wealth he plundered was used to create his splendid capital city at Ghazni. देखिए जो महमूद गजनी थे ना, इन्होंने क्या किया, उस वेल्थ का इस्तेमाल ना क्या किया, अपनी कैपिटल सिटी गजनी जो थी ना, गजनी, गजनी मूवी याद मत कर लीजिएगा, गजनी याददाश्त आप उसकी तरह मत खो दीजिएगा अपनी, पढ़ाई कर रहे, पढ़ाई कीजिए बढ़िया से मजे मार के, ठीक है। तो इन्होंने क्या किया, अपनी जो कैपिटल सिटी थी इनकी गजनी, उसको डेवलप करने में इन्होंने ज़्यादा फोकस किया, ठीक है, उस पर वर्क किया, यहाँ से पैसे ले गए वहाँ पे उतार दिए, मतलब वहाँ पे अपनी कैपिटल सिटी को डेवलप कर लिया, कैपिटल सिटी ऑफ गजनी। ये जनाब है, देखिए, देख रहे हैं। Sultan Mahmud was also interested in findings out. देखिए सुल्तान जो महमूद थे ना, ये किस में इंटरेस्ट इनका ज़्यादा था, पीपल, लोगों को तो कॉन्कर्ड करते ही थे, लोगों को मारा पीटा लूटा पाटा ये सब काम था ही। तो देखिए हम एक बार देखते हैं इनकी। Sultan Mahmud was also interested in finding out more about the people he conquered. जिन लोगों को इन्होंने लूटा उनके बारे में ज़्यादा ही जानने की इन, इनमें उत्सुकता थी। And entrusted a scholar name, इन्होंने एक स्कॉलर भी अपने पास रखा जिसका नाम क्या था, अल बिरूनी, अल बिरूनी नाम था, ठीक है। इन्होंने write an account of the subcontinent, Al Biruni ने हमारे सब कॉन्टिनेंट के बारे में अकाउंट एक कुछ किताब लिखी है। This Arabic was known as Kitab ul Hind. ये 1 मार्क में आपसे क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि बताइए अल बिरूनी ने कौन सी किताब लिखी हमारे सब कॉन्टिनेंट के बारे में, तो आपको याद रहना चाहिए किताब उल हिंद। या ये पूछा जा सकता है आपसे किताब उल हिंद किस राइटर के द्वारा या किस स्कॉलर के द्वारा लिखी गई है, ठीक है, अल बिरूनी। फिर अल बिरूनी किसके अंडर काम करता था, आपको ये भी याद रहना चाहिए किसके अंडर में वो स्कॉलर था, तो ये भी आपको याद होना चाहिए सुल्तान महमूद गजनी के अंडर में था, ठीक है। Remains an important source for historian. He consulted Sanskrit scholars to prepare this account, ठीक है।
Other kings who engaged in warfare, कुछ देखिए कुछ अदर किंग्स के बारे में हम यहाँ पे देखेंगे। Other kings who engaged in warfare included the Chahmanas later known as Chauhan. ये चाहमना चाहमना आप याद मत रखिए, सिर्फ इतना याद रखिए चौहान थे। चौहान जो आप सोच रहे हैं ना चौहान, मैं वही बताने वाला हूँ, ठीक है। मैं जानता हूँ आप किस चौहान के बारे में सोच रहे हैं। चौहान अगर नाम याद आता है तो सिर्फ एक ही नाम याद आता है हम इंडियंस की जबान पे। Who ruled over the region around Delhi and Ajmer. जो चौहान थे इन्होंने अपना रूल कहाँ किया था? दिल्ली एंड अजमेर से इन्होंने पूरा अपना रूल किया था। They attempted to expand their control to the west and the east. इन्होंने अपना कंट्रोल के देखिए क्या किया था, फैलाने की कोशिश की थी इन चौहानों ने, वेस्ट में भी और ईस्ट में भी, ठीक है। ये रहा चमन चमन कह रहा हूँ, चौहान समझ लीजिए यार, चाहमानस ऐसे कहना पड़ जाएगा नहीं तो फिर, ठीक है। तो इन्होंने अपना ईस्ट और वेस्ट में रूल फैलाने की कोशिश की थी, ठीक है। Where they were opposed by the Chalukyas of the Gujarat and the Gahadwals of the western UP. फिर इनको देखिए किसने रोका था, जब इन्होंने फैलाव करने की कोशिश की थी तो इनको रोका था किसने? चालुक्यास ने, गुजरात के, या राष्ट्रकूटास ने समझ लीजिए, या गढ़वाल्स वेस्टर्न यूपी के, वेस्टर्न यूपी के जो बंदे थे उन्होंने, गढ़वाल्स थे, उन्होंने रोका। The best known Chauhan ruler was Prithviraj, Prithviraj three, या आप लोग पॉपुलरली इन्हें जानते हैं पृथ्वीराज चौहान के नाम से, Prithviraj Chauhan. The best known Chauhan ruler was Prithviraj three और पृथ्वीराज चौहान, जिन्होंने 1168 से लेकर 1192 तक का रूल किया था। Who defeated an Afghan ruler name Sultan Mohammad Ghori. Mohammad Ghori नाम तो याद ही होगा, सुना ही होगा कभी ना कभी। मोहम्मद घोरी, मोहम्मद घोरी को देखिए, मोहम्मद घोरी देखिए पृथ्वीराज चौहान जो थे इनकी कैपिटल सिटी क्या थी? दिल्ली। दिल्ली में थे, तो दिल्ली में इन्होंने अपना राज, दिल्ली में आक्रमण कौन करता है? Mohammad Ghori. Battle of Tarain याद है ना, battle of Tarain, battle of Tarain मैं आपको आगे पढ़ाऊंगा, देखिए अभी हम आगे पढ़ेंगे। देखिए दिल्ली सुल्तान है ना, हम नेक्स्ट टॉपिक पढ़ने वाले हैं। आपका जो नेक्स्ट टॉपिक है ना दिल्ली सुल्तान, आपका लगभग यहीं से शुरू हो जाता है। मोहम्मद घोरी जब हरा के जाता है पृथ्वीराज चौहान को, तो यहीं से आपके समझ लीजिए दिल्ली सल्तनत की शुरुआत हो गई, पूरी दिल्ली सल्तनत की, ठीक है। फिर मुगल एम्पायर। तो देखिए अब नेक्स्ट का इंतजार कीजिए, देखिए नेक्स्ट लेक्चर आने दीजिए, हम दिल्ली सुल्तनत पढ़ेंगे एंड कुछ देखता हूँ मैं उस टाइम पे, ठीक है, कैसे आपको समझा पाऊँ अच्छे से। देखिए मैं आपको सिंपल सी एक बात बोलूँगा, अगर आप जाते हैं दिल्ली सल्तनत में आपको सेवन्थ भी कर रहा हूँ एंड एक सेपरेट लेक्चर लूँ मैं दिल्ली सल्तनत का अच्छे से, देखिए क्योंकि सेवन्थ की बुक में दिल्ली सल्तनत उतनी अच्छे से तो नहीं दे रखा होगा, ब्रीफली क्या अचीवमेंट्स हुई, क्या आर्किटेक्चरल डेवलपमेंट्स हुई, कौन से टैक्सेस वगैरह लगे थे, जिजिया कानून जो ये सब था, जिजिया ऐसे ही कहते थे, ठीक है। तो ये सब जो थे हम अच्छे से उतना नहीं दे रखा है। तो अगर आप ठीक है, जैसे ही मेरे हंड्रेड सब्सक्राइबर्स हुए, आपने सौ सब्सक्राइबर्स करवाए, इस वीडियो के नीचे अगर आपने फिफ्टी कमेंट्स किए तो मैं वादा करता हूँ कि मैं आपके लिए लेके आऊँगा जल्दी ही क्या दिल्ली सल्तनत की एक पूरा सीरीज के सीरीज नहीं कहूँगा, एक प्रॉपर एक डेडिकेटेड वीडियो कुछ पार्ट्स में होंगे जिसमें हम दिल्ली सल्तनत को अच्छे से समझेंगे। दिल्ली सल्तनत लेके आऊंगा एंड मुगल एम्पायर लेके आऊंगा। ये दोनों टॉपिक्स आपके सेवन्थ की बुक में हैं, जिसमें थर्ड चैप्टर आपका दिल्ली सल्तनत एंड फोर्थ मुगल एम्पायर है, पर इसमें उतना डिटेल में नहीं दे रखा है क्योंकि ये दोनों टॉपिक्स होते हैं ना कि हम मेनली समझते हैं कि हमारी मॉडर्न जो मेडाइवल इंडिया यहीं से शुरू होती है। मेडाइवल इंडिया हम क्या मानते हैं कि हमारी जनरली जब पृथ्वीराज चौहान मोहम्मद घोरी से हार गए थे तब से ही हम ज़्यादातर मानते हैं कि हमारी मेडाइवल इंडिया तब से ही शुरू होती है, पर ऐसा नहीं है, seven hundred seven hundred AD से ही शुरू हो गई थी, पर हम ऐसा लेते हैं उससे पहले का उतने लोगों को याद नहीं रहता। दिल्ली सल्तनत फिर ये याद रहता है, फिर सिखिज्म भी इसी बीच में आया था, फिर आपका ये आ, ये नाम है मुगल एम्पायर हो गया, फिर मराठास हो गए, ये सब के बारे में मेडाइवल इंडिया में पढ़ते हैं। ठीक है, तो इन सब के बारे में मैं सोचता हूँ ना, क्योंकि यहाँ से ना इंटरेस्टिंग बन जाता है, तो आपको मैं अच्छे से समझाऊँ एक सेपरेट लेक्चर में। सेवन्थ तो हम करेंगे ही, सेवन्थ में जो ये चैप्टर है बिल्कुल करेंगे, जितना शॉर्ट उसमें दे रखा है उतना मैं आपको बताऊंगा, पर एक डिटेल में पढ़ाने के लिए अगर आप इस वीडियो के नीचे कमेंट करते हैं, ज़्यादा से ज़्यादा कमेंट आते हैं कि मैं पढ़ाऊँ और बहुत डिटेल में, क्योंकि मेरे को बहुत अच्छे से दिल्ली सल्तनत एंड मुगल एम्पायर मेरे को बहुत अच्छा लगता है। ठीक है, एंड अच्छे से मैं आप, मेरे को अपने आप पे विश्वास है कि मैं आपको अच्छे से समझा पाऊंगा कि आप कभी भूलेंगे ही नहीं। कुछ डेवलपमेंट्स हुई, एक स्टोरी के फॉर्मेट में हो गया, एक अच्छे फॉर्मेट में हो गया, आपको अच्छे से समझाऊंगा। तो इस वीडियो के नीचे आप कमेंट्स कीजिए एंड हंड्रेड सब्सक्राइबर्स जैसे ही हुए तो उस खुशी में, उस जश्न में आपके लिए एक बहुत ही शानदार लेक्चर वेट कर रहा है। तो देखिए वही था कि पृथ्वीराज चौहान से लड़ाई होती है अफगान रूलर सुल्तान मोहम्मद घोरी की 1191 में, जिसमें पृथ्वीराज चौहान भगा देते हैं मोहम्मद घोरी को, चलो ये हरा के निकल, पहुंच जा अपने टर्की वापस। टर्की में रूलर था ना, टर्किश रूलर था मोहम्मद घोरी। तो देखिए ये यहाँ पे हार जाता है मोहम्मद घोरी। ठीक है, बस पृथ्वीराज चौहान यहाँ पे एक ही गलती कर देते हैं, कुछ ज़्यादा ही दयावान हो जाते हैं और मोहम्मद घोरी को ना जिंदा छोड़ देते हैं हराने के बाद भी कि जा चल निकल। अगले साल मोहम्मद घोरी वापस आते हैं 1192 में और इस बार बैटल ऑफ टेरेन में पृथ्वीराज चौहान को वो हरा देता है। पृथ्वीराज चौहान को हरा देता है, जिसमें एक मुख्य भूमिका पृथ्वीराज चौहान के ससुर ने निभाई थी, जयचंद, जिन्होंने पृथ्वीराज चौहान को धोखा दिया था, आपको भी पता है। ये एक अलग स्टोरी होगी, जब हम दिल्ली सल्तनत अच्छे से पढ़ेंगे तो थोड़ा बहुत मैं इनकी स्टोरीज भी आपको पढ़ा दूंगा। ठीक है, तो आपने यहाँ पे देखा मोहम्मद घोरी भी आया था, क्यों आया था? ये भी लूट के इरादे से आया था। यार भारत उस टाइम पे सोने की चिड़िया, तो चलो लूटो, सब आए थे। हम ज़्यादातर क्या समझते हैं क्योंकि ब्रिटिशर्स आए थे लूटने, नहीं, बहुत सारे रूलर्स भी आए थे बाहर से लूटने। अलेक्जेंडर ने भी कोशिश की थी। ठीक है, रूलर्स ऐसा नहीं था कि लूटने से ब्रिटिशर्स आए, एंशिएंट एंशिएंट पीरियड से चला आ रहा है कि बाहर के रूलर्स की नज़र होती थी इंडिया पे। ठीक है, चलिए आगे चलते हैं। ये रहा आपके पृथ्वीराज चौहान और एक इमेज लगा दिया, आप इमेजिन कर सकते हैं बैटल ऑफ टेरेन की।
अब हम पढ़ने वाले हैं दोस्तों लास्ट टॉपिक अपना, a closer look to Cholas. देखिए चोलास के बारे में हम पढ़ेंगे इस टाइम पे ना। चोलास देखिए पांड्यास और जो चेरास है ना, इनका डिक्लाइन शुरू हो गया था इस टाइम पे। चोलास बहुत तेजी से एमर्ज हुआ, चोलास बहुत तेजी से। आप जो ये एरिया देख रहे हैं ना, ये फ्रंट, ये तो बाउंड्रीज होगी, फ्लक्चुएट जो बाउंड्री, ये पूरा जो रेड रेड में आप रीजन देख रहे हैं पूरा चोलास के अंडर में आता था। यहाँ पे चोलास का इन्फ्लुएंस काफ़ी ज़्यादा था। तो आपने यहाँ देखा चोलास का। अब देखिए हम एक बार चलते हैं, आगे चलते हैं। ये देखिए चोलास की पूरी रूट। चोलास का सिर्फ जो आपका जो इन्फ्लुएंस था वो सिर्फ सदर्न इंडिया में नहीं था, ये लगभग आपका साउथ ईस्ट एशिया में भी देखिए, ठीक है। साउथ ईस्ट एशिया में अगर आप नीचे तक जाएंगे, इंडोनेशिया तक हो गया, मलेशिया, तो यहाँ तक पूरा आपका इनका था रूल। श्रीलंका में भी, इंक्लूडिंग श्रीलंका में भी इनका काफ़ी ज़्यादा रूल, इन्फ्लुएंस था, रूल था इनका। अब ये जो आप ब्लू कलर की लाइन देख रहे हैं ना, ये ट्रेड रूट्स हैं। चोला टेरिटरी ये पर्पल कलर में, एंड जो पिंक, पिंक कलर में देख रहे हैं ये चोला इन्फ्लुएंस। यहाँ पे मतलब इस जगह पे चोला इन्फ्लुएंस था, ठीक है। पूरा चोला एम्पायर के अंदर में था। चोला एक छोटा मोटा किंगडम नहीं, ये एम्पायर था पूरा। अब ट्रेड रूट्स देखिए, ट्रेड रूट्स आप देख रहे होंगे तो अगर आप थोड़ा दिमाग लगाएं तो आपने देखा ये समुद्र से गुजर रहा है। अगर समुद्र से गुजर रहा है तो आपको जाहिर सी बात है ये तैर के तो जाएंगे नहीं ट्रेड करने समुद्र पे, या बजरंग बली बन गए कि हम समुद्र पे उड़ के जाएंगे, नहीं ना। इन्होंने शिप बिल्डिंग भी सीख ली थी, शिप बिल्डिंग भी सीख ली थी। पंद्रहवीं सेंचुरी में यूरोपियंस के बारे में हम जानते हैं, फिफ्टीन सेंचुरी में हम जैसे जानते हैं कि यूरोपियंस में यूरो, यूरोप में शिप बिल्डिंग बहुत तेजी से था। खास करके उस चीज़ में आपके कौन आगे थे, पोर्चुगीज सबसे आगे थे। तो अभी तो सबसे पहले जो इंडिया में आए थे पोर्चुगीज ही थे, ठीक है, पोर्चुगीज, ये भी हम पढ़ने वाले हैं, ठीक है। अब ये देखते हैं आपके सिलेबस में है या नहीं, पर जब मैं आपको मेडाइवल इंडिया अच्छे से पढ़ाऊंगा तो ये सब भी आपको पढ़ना चाहिए। देखिए ये सब पता है क्या आ जाता है, हम एक यूरोपियन जब पढ़ते हैं ना, यूरोपियंस जब इंडिया में आए, ब्रिटिश कॉन्क्वेस्ट हुआ इंडिया का, तो ये सब हम एक एज ए होल ले लेते हैं, जबकि थोड़ा पार्ट जो आता है आपका स्टार्टिंग का ये मेडाइवल इंडिया में आएगा, क्योंकि तब तक तो आपके मुगल्स थे थोड़ा बहुत, ठीक है, मुगल्स का भी रूल था जब ब्रिटिश थे, तो ये हम मेडाइवल इंडिया में लेते हैं। पर हम एक अच्छे से समझने के लिए इसको मॉडर्न इंडिया की किताबों में लिखा जा सकता है, दो तीन चैप्टर दे रखे होते हैं कि आप अच्छे से समझें। तो आप यहाँ देख रहे हैं कि यहाँ पे ग्यारह इस टाइम पे भी, मतलब आप लीजिए नाइन्थ सेंचुरी में भी या टेंथ सेंचुरी में भी हमने यहाँ पे ट्रेड रूट, ट्रेड रूट जो था हमारा सी से, समुद्र से होके गुजरता था, समुद्र से होके यहाँ से होते हुए ये आपका कहाँ तक गया, जापान तक जाता था, जापान के एरिया तक जाता था। ये देखिए पूरा ये जापान के एरिया तक गया, इधर जापान, तो ये जापान के एरिया तक होते हुए जाता था। इससे क्या पता चलता था, चोलास को सी रूट के बारे में भी नॉलेज थी, ठीक है। ट्रेड रूट उन, ट्रेड रूट उनको पता चल चुका था इस एरिया में ट्रेड कैसे करें, एंड सबसे बड़ी चीज़ इनको शिप बिल्डिंग की नॉलेज थी, ठीक है। यूरोपियन से पहले हम इंडियंस को नॉलेज थी, गर्व कीजिएगा इस पे, ठीक है। यूरोपियंस ने तो फिफ्टीन सेंचुरी फोर्टीन सेंचुरी में जाके शिप बिल्डिंग सीखी है, हमने दो सौ तीन सौ साल पहले सीख ली थी, ठीक है। चलिए अब हम देखेंगे इस पर एक स्टोरी बता रखी है, ठीक है, फ्रॉम उरैयर टू थंजावुर, ठीक है। देखिए अब इसमें क्या देखते हैं, how did the Cholas rise to power, question mark देखेंगे हम। A minor chiefly family known as Mutharaiyar held power in the Kaveri delta. एक जो माइनर जो फैमिली चीफली मतलब रूलर समझ लीजिए, मुतरी मुतैयार नाम था जिसका, उसका कावेरी डेल्टा में बहुत नाम, मतलब उसका किंग रूल था, रूल था। और ये किसके अंडर में आता था? आपके पलावा किंग्स के अंदर में आता था। They were subordinate to the Pallava kings of Kanchipuram. Kanchipuram Pallava kings यानी सामंत, किसका सामंत थे? मुतरैयर, आपके पलावा किंग्स के सम, जो किंगडम था उसके समान थे, एक पार्ट था, ठीक है, उस किंगडम का। तो ये क्या था? और फिर देखिए Vijayalaya, Vijayalaya who belong to the ancient chiefly family of the Cholas from Uraiyur. Vijayalaya जो थे ये एंशिएंट चीफली मतलब चोलास की एंशिएंट फैमिली से बिलोंग करते थे। एंड इन्होंने क्या किया था, चोला एम्पायर देखिए क्या था आपका 850 से लेकर 1200 सीई तक एमर्ज हुआ था बहुत तेजी से, ठीक है। ड्यूरिंग 850 टू 1200 सीई तक Cholas who were famous in Indian history for their local self government. Cholas क्यों फेमस हुए थे? लोकल सेल्फ गवर्नमेंट के लिए। गवर्नेंस इनकी फाइनेस्ट थी यार, एकदम झकास थी, ठीक है। तो वही हम देखने वाले हैं जो आपके यहाँ थे विजय आलिया थे, ये थे आपके फाउंडर ऑफ चोला डायनेस्टी इस टाइम आपके 850 में, ठीक है। तो चलिए हम देखते हैं विजय आलिया, ये उरैयूर के थे, उरैयूर में थे। Capture the delta from the Mutharaiyar in the middle of ninth century. इन्होंने middle of the ninth century में क्या किया, middle of the ninth century यानी 850 की बात कर रहे हैं, 850, ठीक है। 850 में क्या किया आसपास इन्होंने मुतरैयर को हराया एंड वो जगह तांजो कब्जा कर लिया। जो मुतैयर कावेरी डेल्टा के पास जो राज करता था अपना, उधर कब्जा कर लिया। He build the town of Thanjavur and a temple for goddess Nisumbha Nisumbha Sudini, Nisumbha Sudini दे। फिर क्या किया ये विजय विजय आलय ने वहां पे एक टाउन बनाया तांजावुर का, मतलब तांजावुर, उरैयर टू तांजावुर क्या बोला है, उरैयर का एक राजा आया विजय आलय जो चोला एम्पायर चोला से बिलोंग करता था, उसने थांजावुर तांजावुर एक नया शहर बनाया, किसको हरा के, आपके मुतरैयर को हरा के। एंड वहां पे उसने एक टेम्पल भी बनवाया निसुम्भ सुदीनी देयर, ठीक है, निसुम्भ सुदीनी कुछ नाम था उस टेम्पल का, गॉडेस का, उसके नाम, उनके नाम से टेम्पल बनाया। The successors of Vijayalaya conquered neighbouring regions and the kingdoms grew in size and power. देखिए जो सक्सेसर्स थे ना विजय आलय के, सक्सेसर्स यानी डायनेस्टी चली आ रही है तो उसके बेटे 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 ऐसे चलता आ रहा था। इन्होंने आसपास के रीजन्स किंगडम्स पे भी अपना इन्फ्लुएंस बढ़ाया, उनकी साइज, अपना साइज टेरिटरी का बढ़ाया, किंगडम का साइज बढ़ाया एंड पावर भी बढ़ाया। तो एक बार हम थोड़ा देखें उनके सक्सेसर्स कौन कौन से थे। देखिए विजय आलय का जो बेटा था वो था आपका आदित्य वन, मैं आपको बता रहा हूँ इसमें लिखा नहीं था, आदित्य वन था, जिसने आदित्य वन था, आदित्य वन का बेटा फिर आपका था परांतक वन, परांतक का फिर परांतक टू, परांतक का फिर आपका आता था उत्तम उतार्ण चोला, उत्तम चोला, ठीक है। उसके बाद आपका था राजा राजा वन, उत्तम चोला के बाद राजा राजा वन, राजा राजा वन के बाद राजेंद्र वन, ठीक है। राजेंद्र वन के बाद बताइए आप राजाधिराज, राजाधिराज आए थे, उसके बाद भी आए थे, फिर राजेंद्र टू आया था आपका, फिर आए थे, बहुत सारे आए, दो तीन और आए थे, वो भी मेरे को याद नहीं है, आपको मैं बताऊंगा। पर ऐसा को ये था एक चले आ रहा था, एक फैमिली ट्री के हिसाब, फैमिली आप समझ सकते हैं, ठीक है। विजयालय, आदित्य वन, उसके बाद आपका मैंने जैसे बताया परांतक, परांतक टू, उत्तम, फिर राजा राजा वन, राजा राजा राजेंद्र टू, ऐसे आए थे, राजेंद्र वन। तो आपने देखा इस तरीके से इनका चले आ रहा था सक्सेसर्स थे। The Pandyan and the Pallava territories to the south and north were made part of this kingdom. इन्होंने पांड्यंस को भी हराया एंड पलावास को भी हराया, ठीक है। और साउथ में इन्होंने अपना किंगडम और फैलाया तेजी से, ठीक है, साउथ एंड नॉर्थ, ठीक है, territories to the south and north were made. इन्होंने अपना जो चोला जो किंगडम था ना, देखिए यहाँ पे चोला जो यहाँ था ना, कहाँ गया चोला, ये रहा आपके चोला। तो यहाँ पे इन्होंने तांजावुर, इनकी कैपिटल सिटी, तांजावुर सिटी इनकी कैपिटल होगी, ठीक है। तो यहाँ पे इन्होंने पांड्यास को भी हराया, ये जगह भी कब्जाई, ठीक है। और इधर पा, पा, पालावास को भी हराया, पालावास को भी इन्होंने हराया और उधर से भी भगाया, ठीक है। Raja Raja one considered the most powerful Chola ruler. देखिए जो राजा राजा वन थे ना, ये आपके क्या कहे जाते थे, मोस्ट पावरफुल चूला, चूला कह रहा हूँ, चोला रूलर माने जाते थे राजा राजा वन। राजा राजा वन ने कब से आपका रूल किया था, वन देखिए 985 से लेके इन्होंने 1014 बीस सीई तक कॉमन एरा तक रूल किया था। लगभग मान के चलिए 20 साल तक इनका रूल था, इन ये ये इन्होंने रूल किया था चोला के लिए। तो Raja Raja one considered most powerful Chola Chola ruler became king in 985 and expanded control over most of this area. इन्होंने बहुत तेजी से एक्सपेंशन किया था, ठीक है। इन्होंने ट्रेड भी बढ़ाया था, ट्रेड को भी इंक्रीज किया था, ठीक है, ट्रेड इंक्रीज किया था पूरा। इनके टाइम पे ही तो वो ट्रेड रूट डेवलप हुआ था, चाइना तक ये पूरा जाता था, ठीक है। He also reorganize the administration of the empire. इन्होंने एडमिनिस्ट्रेशन जो था उस एम्पायर का, चोला का, उसको फिर से रीऑर्गेनाइज किया, एक फिर से एक नए ढंग से बनाया, नए ढंग से प्लान किया। Raja Raja sons Rajendra one continue to his policies and even raided the Ganga valley. जो राजेंद्र वन था, जिन्होंने कम से कम तीस साल तक रूल किया था, तीस साल कैसे, 1014 से लेकर 1044 कॉमन एरा तक इनका रूल था। राजा राजा वन के बेटे थे, ठीक है, ये आपको वैसे बताया। इनकी भी पॉलिसी क्या थी, एक्सपेंशनिस्ट पॉलिसी थी, मतलब फैलाओ। पापा का जो पापा का जो कह रहा हूँ, पापा थे ना इनके, राजा राजा फादर, तो उनकी जो पॉलिसी थी ना कि फैलाओ, विस्तार करो अपने एम्पायर का, तो वही रूल इन्होंने भी अपनाया राजा राजा राजेंद्र वन ने। इन्होंने भी बहुत तेजी से अपनी किंगडम का फैलाव किया। कभी इन्होंने क्या किया, इवन इन्होंने गंगा वैली तक ही पहुंच गए थे, रेड करते गंगा वैली, ठीक है, इस एरिया तक भी पहुंच गए थे, नर्मदा के ऊपर है थोड़ा बहुत, यहाँ पे मान लीजिए इस एरिया तक भी आ गए थे ये।
गंगा वैली तक इन्होंने रेड कर दी। श्रीलंका भी इनके कब्जे में आया, साउथ ईस्ट एशिया भी आया, जैसे मैंने आपको बताया। Developing a navy for these expeditions, navy भी बनाई, नेवी की भी नॉलेज हो गई थी। पोर्चुगीज को बाद में हुई थी नेवी की नॉलेज, फोर्टीन या फिफ्टीन सेंचुरी में जाके, हमें देखिए इलेवंथ सेंचुरी में ही होगी, nine to eleven, tenth to eleven tenth century के आसपास हमने नेवी की जानकारी हमें पता चलती किससे, चोला एम्पायर से। ठीक है, आपने समझा। अब ये देखिए पालावा टेरिटरीज यहाँ पे बता रखी हैं। ठीक है, पालावा टेरिटरीज, ये जो पिंक पिंक में दिख रहा है आपको, ये पालावा टेरिटरीज है, इनकी भी बैंड बजाई थी। पालावा टेरिटरीज जो आई वो गुलाबी गुलाबी में दिख रही है पूरा, ये पालावी टेरिटरीज की भी बैंड बजाई, इनको भी हराए, इनको भी भगाए। इधर साउथ में आपको, इधर एरिया में पाला पांड्यास को भी हराया। एंड तंजावुर इनकी कैपिटल थी, किसकी, चोला एम्पायर की कैपिटल थी। और आपसे एक क्वेश्चन शायद पूछ ले इसमें, देखिए पालावा की कैपिटल सिटी क्या थी, कांची, कांचीपुरम जो, ठीक है। अब हम यहाँ पे देखेंगे, हमने यहाँ पे देखा कि कौन कौन से राजा आए, राजा कौन कौन से आए, ठीक है, उनकी पॉलिसीज क्या थी, उनकी पॉलिसीज क्या थी, हमें ये भी तो देखा हमने, ठीक है, उनकी पॉलिसीज क्या थी। अब हम यहाँ पे दोस्तों हम देखेंगे कि उन्होंने जो टेम्पल्स, मतलब चोला एम्पायर सिर्फ इसलिए नहीं जाना जाता कि उन्होंने एक पूरा साम्राज्य बिछा रखा, बैठा रखा था या फैलाव कर रखा था, वहाँ के temples, bronze sculptures world wide famous थे, ठीक है, वर्ल्ड फेमस थे। देखिए कैसे कुछ टेम्पल्स हैं, ब्रॉन्ज स्कल्पचर, ब्रॉन्ज स्कल्पचर यानी तांबे आप समझ सकते हैं। The big temples of Thanjavur and Gangaikonda Cholapuram, ठीक है, built by Raja Raja and Rajendra one. कुछ टेम्पल्स थे आपके थांजावुर के हो गए, फिर गंगाई कोंडा चोलापुरम के हो गए, राजा राजा एंड राजेंद्र वन ने बनाया था। Are architecture and sculpture marvels, ठीक है, बहुत ही बेहतरीन तरीके से इन्होंने निर्माण किया था इस टेम्पल्स वगैरह को। देखिए अब टेम्पल स्टाइल ऑफ आर्किटेक्चर जो थी ना, style of temple architecture Dravidian, ये लोग वो फॉलो करते थे। चलिए अभी हम इसमें नहीं आएंगे, जब मैं आर्ट एंड कल्चर आपको पढ़ाऊंगा अच्छे से तब मैं आपको बताऊंगा द्रविडियन आर्ट एंड कल्चर क्या होता है, द्रविडियन स्टाइल क्या होता है। तो आप ये देख रहे हैं यहाँ पे भी इन्होंने स्कल्पचर्स बना रखे हैं दीवारों पे, देखा आपने, इस तरीके के इन्होंने मतलब स्प्लेंडेड टेम्पल्स वगैरह बनाए थे। अब हम देखते हैं एक बार थोड़ा सा ये देखते हैं, Chola temples often became the nuclear settlements which grew around them. देखिए अब आप यहाँ पे देखिएगा एक शब्द लिखा हुआ है न्यूक्लियाई ऑफ सेटलमेंट्स। जो ये न्यूक्लियर सेटलमेंट्स है इसका मतलब क्या है, देखिए जो ये मंदिर थे ना, ये मंदिर है आपके सामने मंदिर है, तो इनके आजू बाजू ही आसपास ना सेटलमेंट्स बिछनी शुरू हो गई, लोग यहाँ पे आसपास रहने लग गए, ठीक है। मतलब इन मंदिरों का इन्फ्लुएंस बहुत ज्यादा था, इससे हम समझते हैं। मतलब न्यूक्लियर का मतलब क्या है, इन्हीं के आसपास उन्होंने अपनी सेटलमेंट बना ली लोगों ने, ठीक है। उसके बाद क्या है, these were centres of crafts persons product, craft production, ठीक है, क्राफ्ट प्रोडक्शन यहाँ पे फैला। Temples were also endowed with land by rulers as well as by others. The produce of this land went into maintaining all the specialists who worked at the temples ठीक है, देखिए टेम्पल्स के लिए इन्होंने क्या किया, कई रूलर्स ने ना लैंड भी दी एंड ठीक है रूलर्स वगैरह ने लैंड दी एंड उन लैंड्स को देखिए जब produce of this land went into maintaining, जो भी प्रोड्यूस होता था उस लैंड से ये सब किसकी मेंटेनेंस में चले जाता था, specialist who worked at the temple, जो लोग उस टेम्पल में काम करते थे and very often lived near it and उसके आजू बाजू ही रहते थे। जैसे कौन कौन हो गए, प्रीस्ट हो गए, गार्लैंड मेकर जो माला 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 वगैरह बनाते हैं, कुक्स हो गए जिनका काम क्या था प्रसाद वगैरह बनाना, स्वीपर्स हो गए मंदिर की सफाई का काम इनका था, म्यूजिशियंस वगैरह हो गए एंड डांसर्स वगैरह हो गए। डांसर्स कैसे, वहाँ पे नृत्य कला भी सीखी जाती है। मतलब सिर्फ टेम्पल ऐसा उस टाइम पे आप मत समझिएगा कि सिर्फ पूजा पाठ का इलाका था, पूजा पाठ के इलाके के साथ वहाँ पे एक पूरी कल्चरल एक्टिविटीज चलती थी, आप एक तरह से समझिएगा तो। In other words temples were not only places of worship, they were the hub of economic, social and cultural life as well. देखिए यहाँ पे वही बात लिखी गई है, टेम्पल्स क्या थे, सिर्फ पूजा पाठ की जगह नहीं बन गए थे, वो एक इकोनॉमिक हब बन गया था। वहाँ पे सोशल एंड कल्चरल लाइफ वहाँ पे बहुत ज़्यादा इंप्रूव हो गई थी एंड फैल रही थी, कल्चरल लाइफ तो बहुत ज़्यादा ही फैल रही थी। Amongst the crafts associated with temples, the making of bronze images was the most distinctive. Chola empire के ब्रॉन्ज इमेजेस बहुत ही ज़्यादा फेमस हैं, ठीक है। Chola bronze images are considered amongst the finest in the world. Chola के जो ब्रॉन्ज इमेजेस थे ना, चोला एम्पायर के जो ब्रॉन्ज इमेजेस थे, ये पूरे वर्ल्ड में अमंग मतलब मोस्ट अमेजिंग या मोस्ट फाइनेस्ट आप समझ लीजिए पूरे विश्व में थे, ठीक है। While most images were of deities, sometimes images were made of devotees as well. तो क्या होता था, ज़्यादातर आपके इमेजेस वगैरह जो बनते थे ब्रॉन्ज इमेजेस, ये डाइटीज देवताओं देव देवियों के बारे में होते थे। आ, पर क्या होता था, कभी कभी ये लोग ना बना देते थे डिवोटीज, डिवोटीज की भी इन्होंने भी पेंटिंग मतलब इमेजेस बना देते थे, ये ब्रॉन्ज इमेजेस बना देते थे। आगे चलते दिखाता हूँ, इस तरीके के आपके कुछ ब्रॉन्ज इमेजेस बना देते थे ये, ठीक है, देख रहे हैं। अब एग्रीकल्चर एंड इरिगेशन हम देखते हैं। एग्रीकल्चर एंड इरिगेशन इस सिस्टम पे कैसा था। Chola focused on the development of agriculture. अब एक बार ये मैप देखिए, यहाँ आपके पास मैप है, देखा आपने, ठीक है, ये मैप देखा। अब यहाँ कावेरी रिवर आप देख रहे हैं, कावेरी रिवर आपको ये दिख रहा है, कावेरी रिवर है यहाँ पे। और भी साइड कितने मतलब ये होता है, कावेरी रिवर जब डेल्टा बनाती थी, जब तांजापुर यहाँ पे देख रहे हैं चोला एम्पायर का जो आपका क्या था कैपिटल, रिवर क्या होती है जब समुद्र से मिलती है तो डेल्टास बनाती हैं। अब मतलब इतना समझ लीजिए जो ये पूरा रीजन था ना चोला एम्पायर का, मतलब बहुत ज़्यादा रीजन, तो ये एग्रीकल्चर के लिए बहुत ज़्यादा फर्टाइल था, एग्रीकल्चर के लिए बहुत अच्छा लैंड था, बहुत अच्छी ज़मीन थी एग्रीकल्चर के लिए, चोला को ये पता था। तो उन्होंने क्या किया, यहाँ पे एग्रीकल्चर को फोकस किया, चोला ने महत्व समझा एग्रीकल्चर का, तो इन्होंने डेवलप किया एग्रीकल्चर बहुत तेजी से। देखिए कैसे, large scale large scale cultivation was started, बड़े लेवल पे कल्टीवेशन स्टार्ट हुई, फॉरेस्टों को काटा, जंगलों को काटा जाने लग गया। क्यों काटा जाने लगा? अब जंगल के ऊपर तो आप पेड़ पौधे मतलब सब्जी वगैरह उगाएंगे नहीं, कल्टीवेट तो करेंगे नहीं, तो फॉरेस्ट को क्लियर करना क्लियर किया। फिर लैंड को लेवल किया, जो ज़मीन थी उसको बराबर किया खेती के लिए। फिर एम्बैंकमेंट्स वर बनाए, embankments were made to prevent flooding and canal were constructed to carry water to the fields.
एम्बैंकमेंट्स भी बनाए गए। मान लीजिए ये एक नदी जा रही है, ठीक है, ये एक नदी है, इमेजिन कीजिए ये नदी नॉर्मल टाइम पे इतनी जा रही है, पर कभी कभी ज़्यादा बारिश हो जाए तो ये यहाँ तक फैल जाती है, इतना एरिया फैल लेती है। तो मतलब जो इस एरिया में जो लोग रह रहे होंगे, जो लोग रह रहे होंगे उनको दिक्कत है, उन लोग के घर बार खेती बाड़ी सब बर्बाद हो जाती होगी। तो ये क्या करते थे, ये जो नदी जा रही है ना, इसी के किनारे किनारे ये लोग क्या करते थे, एम्बैंकमेंट्स यानी बड़ी बड़ी दीवारें बना देते थे जिससे पानी बाहर ना आ पाए, ठीक है, जब वाटर लेवल बढ़े तो बाहर ना आ पाए, ठीक है, इसलिए बना देते। कैनल्स वगैरह बना देते थे। क्यों बना देते थे? अब मान लीजिए किसी की ज़मीन यहाँ पे है, रिवर यहाँ है, तो ये लोग नीचे से खोद देते थे एंड यहाँ से कैनल्स बना देते थे कि नदी का पानी डायरेक्ट खेतों तक आए। क्यों? खेत तो यहाँ उड़ के जाएगा नहीं, अब पानी की स्रोत भी है, ठीक है, तो यहाँ खेतों तक आए डायरेक्ट पानी, इसलिए वो बना देते थे। तो आपने देखा कैनल्स वगैरह बना देते थे। In many areas two crops grown in area, कुछ कुछ एरियाज तो ऐसे होते थे जहाँ पे दो क्रॉप्स उगाए जाते थे साल में। क्यों उगाए जाते थे? एक टाइम पे समझ लीजिए कुछ कुछ बारिश हो रही है, ठीक है, बारिश हो रही है और कभी आप नदी से पानी ले लो। जब बारिश हो रही है तो एक क्रॉप आपने उगा लिया, दूसरी बार आपने क्या किया, नदियों से पानी ले ली, किसके सहारे, कैनल्स वगैरह बना के। Agriculture was well developed along with various method of agriculture, ठीक है, एग्रीकल्चर क्या हुआ था इसलिए भी डेवलप हुआ क्योंकि कई प्रकार के इन्होंने एग्रीकल्चर की शुरुआत की, वेरियस मेथड ऑफ एग्रीकल्चर, ठीक है। एंड इन्होंने क्या किया, देखिए वेराइटी ऑफ मेथड्स ये लोग यूज करने लग गए थे इरिगेशन की फैसिलिटी के लिए। कैसे? वेल देखिए यहाँ पे आप ये टर्म जो मैंने एग्रीकल्चर लिखा है इसको थोड़ा सही कर लीजिएगा, ठीक है, ये गलत है, ये गलत है, ये गलत है, गलत है, गलत है, गलत है। Agriculture was well developed along with various methods of irrigation, यहाँ पे इरिगेशन आएगा, इरिगेशन की फैसिलिटी, यहाँ पे गलत वर्ड लिख दिया है, एग्रीकल्चर नहीं आएगा, सॉरी माफ कीजिएगा। तो इन्होंने क्या किया, इरिगेशन की फैसिलिटीज कैसी बढ़ी, वेल्स बनाए इन्होंने, अच्छे खासे वेल्स बनाए। वेल्स मैंने आपको बताया था ना, आपको याद है पर्शियन व्हील, पर्शियन व्हील्स भी इन्होंने बनाई। Tanks were constructed to collect rain water, tanks वगैरह भी बनाए, किसके लिए, कि रेन वाटर कलेक्ट हो सके। कैनल्स मैंने बताया, कैनल्स कैसे, कि पानी की सप्लाई आते जाए खेती में। तो इस तरीके से इन्होंने एग्रीकल्चर इरिगेशन को सीरियसली लिया चोला एम्पायर्स, चोला एम्पायर्स के रूलर्स ने, वहाँ के लोगों ने समझा, तो उन्होंने खेती ग्रो की, ठीक है, वहाँ पे एग्रीकल्चर ग्रो हुआ, अच्छी तरीके से ग्रो हुआ। अब आगे चलिए, ये कुछ नदी है मान देख रहे हैं। अब एडमिनिस्ट्रेशन देखते हैं उस एम्पायर का। एडमिनिस्ट्रेशन भी तो जानना जरूरी है कि आखिर वो एडमिनिस्ट्रेशन कैसे वर्क करती थी चोला एम्पायर में। तो चलिए देखते हैं, how was the administration organise, ये तो क्वेश्चन है। चलिए, settlements of peasants known as ur, देखिए settlements of peasants known as ur, देखिए क्या होता था ना, उर का मतलब क्या है, उर, ये जो छोटे मोटे जो टर्म्स होते हैं ना दोस्तों, इसको आपको याद रखना है। ये उर क्या है, उर क्या है, देखिए उर क्या है, ग्रुप ऑफ जो पीजेंट्स होते थे ना, पीजेंट्स, जो ग्रुप ऑफ पीजेंट्स होते थे उनको हम उर कहते थे। Became prosperous with the spread of irrigation agriculture, ठीक है। उर क्यों बनाते थे? क्योंकि इरिगेशन एग्रीकल्चर इन्हीं को देखना होता था। Group of such villages form larger units called Nadu, ठीक है। अब देखिए क्या था, ये जो ऊर वगैरह थे ना, ऊर थे, ऊर कौन थे आपके? पीजेंट्स थे। जो लोग पीजेंट्स का जो ग्रुप होता था उन्हें हम ऊर करते, ऊर कहते थे एक विलेज में। ऐसी ही कई विलेजेस में कई सारे ऊर होते थे, तो इन विलेजेस को मिला के ये लोग क्या कहते थे? नाडु कहते थे। ग्रुप ऑफ सच विलेजेस या group of such Urs, group of जो पीजेंट्स होते थे उनको ऊर कहते थे। तो कई ऊर, चार पांच ऊर मान लीजिए, चार पांच ऊर यानी चार पांच विलेज मिलके क्या बनते थे? नाडु बनते थे आपके Nadu. The village council and the Nadu perform several administrative function. जो विलेज काउंसिल होती थी या आपकी जो नाडु होती थी, कई सारे विलेज बन के मिल गए, मिलके जो बने, तो ये क्या कहते थे? Several administrative functions including dispensing justice and collecting taxes. मतलब क्या होता था, सेवरल ये लोग एडमिनिस्ट्रेशन के फंक्शंस परफॉर्म करते थे, काफ़ी अच्छे से ये लोग एडमिनिस्ट्रेटिव फंक्शन जो होते थे उसको मेंटेन करते थे। कैसे? जस्टिस भी इन्हीं को देना है, ठीक है, एंड कलेक्टिंग टैक्सेस वगैरह का काम भी इन्हीं का था। Rich peasants of the Velala caste, जो रिच पीजेंट्स थे आपके किसके? वेलेला कास्ट के, वेलेला ये भी याद रखिएगा कास्ट के, exercise considerable account, exercise considerable control over the affairs of the Nadu under the supervision of the central Chola government. तो यहाँ पे जो रिच पीजेंट्स होते थे ना, इनको पावर दी जाती थी। क्यों? आपको पता ही है इन रिच पीजेंट्स क्या थे, नाडु के चीफ्स वगैरह होते थे। तो इनको क्या होता था, सेंट जो चोला गवर्नमेंट के चोला गवर्नमेंट थी ना, उनके डायरेक्ट कंट्रोल में थे ये। मतलब चोला गवर्नमेंट ने डायरेक्ट पावर दे रखी थी इनको, वेलालास को, समझा। The Chola kings gave some rich land owners title. जो चोला किंग्स वगैरह थे ना, इन्होंने कुछ जो रिच लैंड ओनर्स वगैरह थे इनको कुछ टाइटल्स भी दे दिए। जैसे क्या लिखा है, मुवेंडावलम, मुवेंडा, मुवेंडा वेलन, थोड़े डिफिकल्ट नाम होते हैं तमिल के, तो देखिए हम एक बार देखते हैं। मुवेंडा वेलन समझ लीजिए, अ वेलन और पीजेंट सर्विंग थ्री किंग्स। मुवेंडा वेलन क्या होता है, एक वेलन होता है, इनो ये टाइटल्स किसने दिए, टाइटल्स भी आपको समझने चाहिए, हो सकता है मीनिंग पूछ ले इस टाइटल्स की, कुछ भी हो सकता है यार, एग्जाम में कुछ भी पूछा जा सकता है। तो ये चोला किंग्स ने, इन्होंने जो टाइटल्स दिए रिच लैंड ओनर्स को, क्या दिए, एक है मुवेंडा वलन। ये कौन थे, ये वेलन्स होते थे पीजेंट्स, पीजेंट्स होते थे क्या, जो तीन किंग्स को सर्व करते थे, सर्विंग थ्री किंग्स। फिर है अरैयर। अरैयर कौन थे, देखिए अरैयर कौन थे, अरैयर थे चीफ, चीफ थे ये, etcetera as markers of respect and entrusted them with important offices of the state और the centre. Chiefs क्या होते थे, इसको किसी मतलब जान लीजिए, जब एडमिनिस्ट्रेशन फंक्शन कर रहा है, अब कितने सारे देख लीजिए, अब एक सिटी में है, स्टेट में, तो वहाँ पे कितनी सारी एडमिनिस्ट्रेटिव बॉडीज होती थी। तो जो बड़ी एडमिनिस्ट्रेटिव बॉडी या इंपॉर्टेंट जो ऑफिसेस वगैरह होते थे वो इन्हें अरैयर्स को दे दी जाती थी, चीफ्स को, इन्हें चीफ्स कहते थे। तो इस तरीके से यहाँ का एडमिनिस्ट्रेशन काम करता था। We have seen that Brahmans often received land grants और ब्राह्मदेया।
देखिए अब यहाँ पे एक टर्म आपको और देखने को मिल रही है दोस्तों, यहाँ पे टर्म्स का ही खेल है, टर्म्स का ही खेल, आपको टर्म्स समझनी है। देखिए ब्रह्मदेया, जो ये ब्रह्मदेया है ये क्या है, अब देखिए मैं आपको बताता हूँ। We have seen Brahmins को क्या होते थे, रिसीव लैंड ग्रांट्स वगैरह मिलते थे ना, तो लैंड ग्रांट्स को ही हम क्या कहते थे, ब्रह्मदेया कहते थे। अब ये पूछा जा सकता है वन मार्क में कॉम्पिटेटिव में कि what is ब्रह्मदेया, ब्रह्मदेया क्या है, ठीक है। तो आपको पता रहना चाहिए ब्रह्मदेया कुछ नहीं है, लैंड ग्रांट्स जो ब्राह्मण्स को मिलते थे उन्हें हम कहते थे। As a result, the large number of Brahman settlement emerged in the Kaveri Valley as in other parts of South India. देखिए लार्ज नंबर ऑफ जो ब्राह्मण सेटलमेंट्स है ना, ये लोग कावेरी वैली के आसपास ही बनने शुरू हो गई। इतना आप देखिए, each Brahmadeya was looked often, each Brahmadeya was looked after by an assembly और सभा और prominent Brahmin land owners, land holders. फिर ये ब्रह्मदेय जो ग्रुप थे ना, इन्होंने क्या किया, सभा, ये महासभा आप कह लीजिए, इनका एक फॉर्मेशन किया जिसमें सारे प्रोमिनेंट ब्राह्मण लैंड ओनर होल्डर्स आते थे। These assemblies worked very efficiently. ये जो असेंबली थी बड़ी ही अच्छे से काम करती थी। Their decisions were recorded in detail in inscription. इनके जो डिसीजंस वगैरह थे ना, ये अच्छे से रिकॉर्ड किए करके रखे गए किसमें, किसके फॉर्म में, इंस्क्रिप्शंस के फॉर्म में। Often on the stone walls of temple, किस पे, मंदिरों की दीवारों पे भी इनके रिकॉर्ड्स वगैरह मेंटेन करके मतलब अच्छे से लिख रखे हैं। Association of traders known as nagarams. देखिए इन सब चीज़ के मतलब पीजेंट्स का और हो गया, ब्राह्मण्स का जो हो गया, इनको हम सभा कहते थे जो असेंबली वगैरह बनाते थे। फिर वैसे ही जो ट्रेडर्स होते थे ना, इनको हम क्या कहते थे, एसोसिएशन। एसोसिएशन जो होता था ट्रेडर्स का, इसे हम कहते थे नगरम्स। क्या कहते थे दोस्तों, इन टर्म्स को याद कीजिए। देखिए मैं मार्क कर दे रहा हूँ, नगरम्स, नगरम्स कहते थे, नगरम्स, ठीक है। Also occasionally perform administrative functions in, कभी कभी क्या कहते थे, एडमिनिस्ट्रेटिव फंक्शंस भी परफॉर्म कर देते थे आपके टाउन्स में। Inscriptions from Uttaramerur in Chengalpattu district, inscriptions हमें मिले हैं उत्तरामेरूर एंड चिंगलपुट डिस्ट्रिक्ट से। Tamil Nadu provide details of the way in which the Sabha was organise. Tamil Nadu से हमें ये पता चलता है उधर से कि आखिर सभा काम कैसे करती थी। The Sabha has the Sabha had separate committees to look after irrigation. सभा की ना एक अलग अलग कमिटीज वगैरह इन्होंने बना रखी थी, हर कमिटी अलग काम करने के लिए। देखिए कैसे, कुछ लोग देखें, कुछ कोई कमिटी होगी इरिगेशन वर्क देखेगी, कुछ कमिटीज गार्डन्स का काम देखेंगी, कुछ टेम्पल्स का और एक्सेट्रा, और भी कोई काम होते होंगे। Names of those eligible to be names of those eligible to be members of these committees were written on small ticket और पाम लीफ। देखिए इनके इलेक्शंस वगैरह के फॉर्मेट समझिए, इलेक्शन कैसे होते थे, क्या होते थे, जो भी कम्युनिटीज़ के एलिजिबल मेंबर्स होते थे ना, उनका नाम पाम लीव्स पे लिख के फोल्ड कर दिया जाता था और फिर उसे एक मटके में डाल दिया जाता था, ठीक है, मटके में डाल दिया जाता था। फिर क्या होता था, एक यंग बॉय को पकड़ा जाता था और उसे कहा जाता था कि हर मटके से टिकट्स निकालो। फिर जिस भी बंदे का नाम आया, जिस भी इंसान का नाम आया मेंबर का, वो उस कमेटी का हेड बन जाता था। तो सिंपल सा ये इलेक्शन का प्रोसेस था इनका। अब देखिए यहाँ पे हमने लैंड ग्रांट्स वगैरह हमने देखी, तो आपको ये भी जानना ज़रूरी होगा। देखिए एक रिक्वेस्ट करूँ, आप इस स्क्रीन की या इस स्लाइड जो आ रही आपके सामने जो प्रेजेंट है, इसका एक स्क्रीनशॉट लीजिए, फटाफट लीजिए, क्योंकि ये वन मार्क में कॉम्पिटेटिव में पक्का पूछेगा, पूछ सकता है, कभी पूछा भी गया है, ठीक है। Chola inscriptions mention several categories of land. अब देखिए टाइप्स ऑफ लैंड कौन कौन से थे। पहला आपका है, पहला है आपका देखिए वेलंग वागाई, वेलन वागाई, वेलन वागाई, ये कौन, ये किनको मिलता था, किसके लैंड होते थे? Land of non Brahmin peasants proprietors. ये जो नॉन ब्राह्मण पीजेंट्स वगैरह होते थे ना, उन्हें हम वेलन वगाई कहते थे, ठीक है। अब ब्राह्मदया, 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 ठीक है, आपको मैंने अभी पढ़ाया क्या लैंड ग्रांट जो वगैरह मिल जाती थी किसको, ब्राह्मण्स को जो लैंड गिफ्टेड मिलती थी उन्हें हम ब्राह्मदया कहते थे। फिर है आपका शाला भोग, शाला भोग, शाला भोग क्या है? Land for maintenance of school, land जो मेंटेनेंस, स्कूल की मेंटेनेंस वगैरह के लिए दिया जाता था। फिर आपका देवदान एंड तिरुन तिरुना मातुकनी, देवदान और तिनु तिरुना मातुकनी दो वर्ड्स हैं यहाँ पे, देखिएगा थोड़ा सा डिफिकल्ट होता है इन वर्ड्स को याद करना, पर आप प्रैक्टिस करिएगा तो अच्छे से याद हो जाएगा आपको। मेरे को भी डिफिकल्टी हो रही है। तो आपके दो वर्ड्स कौन कौन से हो गए, देवदाना एंड तिरुना मातुकनी हो गए। लैंड गिफ्टेड टू टेम्पल्स, ये लैंड्स किसको, टेम्पल्स को गिफ्ट कर दिए जाते थे। पांचवा है आपका पाली चच्चा, चच्चा चच्चा बोल दिया, पाली चचानंदम, पाली चचानंदम जो ये लैंड है ये आपको किसको दे दिया जाता था, जैन इंस्टीट्यूशंस जो होते थे उनको डोनेट कर दिया जाता था। तो इस तरीके के टाइप्स ऑफ लैंड है, आप देख सकते हैं। चलिए आगे चलते हैं। अब आपका चैप्टर फिनिश होने वाला है, उससे पहले ये पूरी स्टोरी हमें नहीं पढ़नी है, मैंने पूरी शायद डाल दी पर ये पूरी काम की नहीं, हमें ऊपर का थोड़ा बहुत देखना है। देखिए, who could be a member of sabha, आखिर सभा जो होती थी ब्राह्मण्स वगैरह की, वो उसका मेंबर कौन बन सकता था। देखिए द उत्तर मैरूर इंस्क्रिप्शन ले जाऊं, जो उत्तर मैरूर तमिलनाडु में जो हमें इंस्क्रिप्शन मिला है वो देखिए मैं क्या कहता है, all those who wish to become members of the sabha should be owner of the land from which land revenue is collected. मतलब क्या होता था, जो भी मेंबर बनना चाहता था सभा का, वो उसकी खुद की जमीन होनी चाहिए थी एंड उस लैंड का वो ओनर भी होना चाहिए था एंड वो लैंड रेवेन्यू भी कलेक्ट करता था, वहां से लैंड रेवेन्यू भी कलेक्ट हो, ऐसा था वहां पे, वही मेंबर बन सकता था सभा का। They should have their own homes, उन लोगों के होम्स खुद के होने चाहिए थे, वो लोग रेंट पे नहीं रहने चाहिए थे, ठीक है। They should be between thirty five and seventy years of age, मतलब वो लोग पैंतीस से सत्तर साल के बीच में होने चाहिए थे। They should have knowledge for the of the Vedas, उन्हें वेदास की नॉलेज होनी चाहिए थी, वेद वेदों की नॉलेज होनी चाहिए थी। They should be well versed in administrative matters and honest, उनको एडमिनिस्ट्रेटिव मैटर्स के बारे में कुछ पता होना चाहिए था, ठीक है, अच्छे से पता होना चाहिए था एंड ऑनेस्ट होने चाहिए थे, ईमानदार इंसान होने चाहिए थे, ठीक है। If any, फिर ये कुछ वो हो गए एलिजिबिलिटी क्राइटेरियाज हो गए कि हाँ आपके लिए यही होना चाहिए था, नहीं तो आप नहीं बनेंगे मेंबर किसके सभा के। If anyone has been a member of any committee in the last three years, देखिए अब अगर कोई मेंबर लास्ट थ्री इयर्स में किसी भी कमेटी का मेंबर है तो he can not become a member of another committee, उसके बाद उसे किसी भी अनदर कमेटी का मेंबर नहीं बनाया जा सकता, समझे। मतलब कोई बंदा है सभा का, वो एक कमेटी में काम कर चुका है तो तीन साल, ठीक है, पिछले तीन सालों में वो एक कमेटी में काम कर चुका है, तो अब उससे किसी, अब वो उसमें नहीं है तो अब उसे किसी और कमेटी का मेंबर नहीं बनाएंगे। इलेक्शन का फॉर्मेट था ना यार, आओ जाओ ऐसा था। Anyone who was not submitted his accounts, जो लोग अब टैक्स वैक्स फाइल नहीं करते, अकाउंट्स वगैरह जो भी टैक्स वैक्स अगर फाइल नहीं देते नहीं हैं, अकाउंट्स वगैरह नहीं देते हैं submitted, and those and those of his relatives can not contest contest the elections. मतलब देखिए क्या है, जो लोग खुद भी नहीं देते हैं लैंड रेवेन्यू, मतलब लैंड रेवेन्यूज वगैरह नहीं देते हैं, टैक्सेस वगैरह जो होते हैं, लैंड टैक्सेस समझ लीजिए, लैंड रेवेन्यू, या जिनके फैमिली में कोई भी नहीं देता है ना, या रिलेटिव्स में नहीं देता अगर एक भी बंदा, तो वो लोग इस कमेटी का पार्ट नहीं बन सकते, इलेक्शंस का पार्ट, इलेक्शंस में हिस्सा नहीं ले सकते हैं, समझे। मतलब रेस्ट्रिक्शंस है, मतलब वो लोग क्या कहते होंगे हर फैमिली मेम्बर्स को, यार तुम लोग दो यार, मेरे को इलेक्शन में जाना है, ठीक है। तो इस तरीके से था आज का चैप्टर आपका यहीं समाप्त हुआ। नेक्स्ट चैप्टर जो आपका है दिल्ली सल्तनत, दिल्ली सुल्तान के बारे में हम पढ़ेंगे, मेनली दिल्ली सल्तनत पढ़ेंगे, छोटा सा चैप्टर है। और मैं फिर से कह रहा हूँ दोस्तों, अगर आप लोगों ने हंड्रेड सब्सक्राइबर्स किए, ग्रो किया इस चैनल को, हंड्रेड तक किए या हंड्रेड छूने ही वाले होंगे, तो जोश बनाने के लिए मैं आपको एक बात, जोश बनाने के लिए नहीं, मतलब सस्पेंस बनाने के हंड्रेड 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 अच्छा लगता है दोस्तों, ठीक है। आप लोग का प्यार, कई लोग व्यूज वीडियोस देखते भी हैं पर वो सब्सक्राइब नहीं करते, यार आप लोग से इतनी दुआ है, सब्सक्राइब कीजिए यार, ठीक है। तो आप लोग से रिक्वेस्ट है कि आप अगर कमेंट करते हैं तो मैं दिल्ली सल्तनत एंड मुगल एम्पायर जो था आपका, इनका एक सेपरेट लेक्चर मैं सिर्फ इन्हीं को डेडिकेट करके पढ़ाऊंगा। इनके एडमिनिस्ट्रेटिव फंक्शंस क्या थे, क्या क्या डेवलपमेंट्स हुई थी, आर्किटेक्चरल डेवलपमेंट्स क्या क्या थे, पेंटिंग्स वगैरह क्या थी, हर चीज़ हम देखेंगे इस टाइम की, ठीक है। तो बस आपको कमेंट करना है एंड सब्सक्राइब करना है चैनल को, एंड I hope आपको आज के इस लेसन से कुछ सीखने को मिला होगा, ठीक है। सीखने को तो मिलेगा ही, इतना बढ़िया लेक्चर है, ठीक है। तो बस आज के लिए इतना ही रहने दें। कल क्या करने वाले हैं, कल हम करेंगे दोस्तों स्ट्रगल्स फॉर इक्वालिटी। याद कीजिए मैंने आपको जब आ, कल का जो चैप्टर हम करने वाले हैं पॉलिटी का, उसमें मैंने आपको एक बात बताई थी, याद कीजिए क्या, कि आपका जो नाइन्थ चैप्टर है ना स्ट्रगल्स ऑफ इक्वालिटी, वो भी पार्ट वन का ही है। मेरी NCERT में तो वैसे ही दे रखा है, पर हम उसे सेकंड चैप्टर समझ के ही कर लेंगे क्योंकि वो ज़्यादा आसान रहेगा और अच्छे से हम समझ पाएंगे। तो I hope आज का लेक्चर आपको समझ में आया होगा, वीडियो से आपको कुछ सीखने को मिला होगा। अगर वीडियो से कुछ भी सीखने को मिला हो तो दोस्तों अपना सपोर्ट दिखाइए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, Knowledge Castle को सपोर्ट कीजिए, ठीक है, सपोर्ट कीजिए, बस वीडियो को शेयर कीजिए, लाइक कीजिए। कमेंट सेक्शन में अगर आपको दिल्ली सुल्तान पढ़नी है, मुगल एम्पायर पढ़ना है अच्छे से एकदम डिटेल में, जो आज तक यूट्यूब पे किसी ने भी नहीं पढ़ाया होगा, तो आप मुझे कमेंट कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए चैनल को। हंड्रेड जैसी हुए मैं शुरू कर दूंगा, ठीक है, किसी दिन निकाल मतलब आसपास देख के बहुत बढ़िया सा लेक्चर पार्ट्स में हम करेंगे, फिर पार्ट्स में हम करेंगे, ठीक है। तो बस आगे चाहूँगा आज आपसे, धन्यवाद। सब्सक्राइब कीजिएगा चैनल को। Thank you so much for watching this lesson. God bless you all. Jai Hind.